So hello guys, good morning. कैसे हो आप सब? आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल I will पर, जिसमें कि हम कर रहे थे vision ias की test series. और आज हम आ जाते हैं अपने कौन से टेस्ट पर, विजन के टोटल एट्थ टेस्ट पर। ठीक है, ये हमारा टोटल विजन का जो है हमारे सेवन टेस्ट हो चुके हैं। पिछला टेस्ट हमने किया, किया था अपना इकोनॉमी का, और ये टेस्ट आ जाता है हमारा किसका, एट टेस्ट। ये है हमारा ENVIRONMENT का टेस्ट। ठीक है, तो आज हम अपना ENVIRONMENT का टेस्ट करने जा रहे हैं, जिसके पहले पार्ट में टोटल जो हमारे हैं फिफ्टी क्वेश्चन होने जा रहे हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। ठीक है, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है, जो हमारा इनिशिएटिव अच्छा लगता है, तो वीडियो को लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करो और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। जिन्होंने सब्सक्राइब कर लिया है, जिन्होंने शेयर भी कर दिया, तो चलिए नेक्स्ट चल लेते हैं अब अपने क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, हमें बताना है सॉलिड वेस्ट के मैनेजमेंट के बारे में। सॉलिड वेस्ट के मैनेजमेंट के बारे में हमने तीन चीजें बोल रखी हैं। क्या क्या बोल रखी है? सबसे पहले कंपोस्टिंग बोल रखी है, दूसरी लैंड फिलिंग बोल रखी है, और तीसरी जो है वो इंसिनरेशन बोल रखी है। फर्स्ट बोले composting is the process of degrading decomposable solid waste in a properly dug pit. बोले प्रॉपरली डग पिट में जब सॉलिड वेस्ट को मतलब डिग्रेड किया जाता है, डिकम्पोज को मतलब वहाँ पे डिग्रेड किया जाता है सॉलिड वेस्ट को एक डग पिट में, तो उसको कंपोस्टिंग बोलते हैं। सेकंड बोले land filling is the process of dumping waste और other substances in low land areas and covering the same with soil, उसको लैंड फिलिंग बोलते हैं। और थर्ड है incineration, the dried solid waste is safely burnt in close apart compartment with proper provisions of treatment of harmful gases. तो आप सभी को पता है कंपोस्टिंग बिल्कुल इसी को बोलते हैं, जिसमें हम जो भी सॉलिड वेस्ट है उसको डिकम मतलब जो भी डिकम्पोजेबल सॉलिड वेस्ट है उसको डिग्रेड करते हैं एक प्रॉपरली डग पिट में, उसको बोलते हैं कंपोस्टिंग। लैंड फिलिंग क्या होती है, ये डंपिंग की प्रोसेस होती है वेस्ट को एक लो लैंड एरिया में, और जिसमें सेम बाद में वो सॉइल के साथ कवर कर दिया जाता है। इंसिनरेशन में वही सेम क्लोज कंपार्टमेंट में जो है वो सॉलिड वेस्ट को मतलब ड्राइड सॉलिड वेस्ट को बर्न किया जाता है। बिल्कुल ये तीनों ही स्टेटमेंट जो है वो हमारे किसके बारे में बिल्कुल सही दी गई है। लास्ट स्टेटमेंट हमें बोल रहा है how many of the above statement, क्या बोल रहे हैं, how many of the above statements are correct. बोल रहे हैं कितने स्टेटमेंट इनमें से करेक्ट करेक्ट है, तो आप सभी को दिख रही है इसमें से जो सारी स्टेटमेंट है वही करेक्ट है, सारी स्टेटमेंट करेक्ट है। ठीक है, सॉलिड वेस्ट को ट्रीट करने के बहुत सारे तरीके हैं, कौन कौन से, कंपोस्टिंग, कंपोस्टिंग ये एरोबिक भी हो सकती है, एनारोबिक भी होती है। एरोबिक कंपोस्टिंग में क्या होता है, जब आप डग पिट में जो है ना, डग पिट में जब आप कंपोस्ट को ओपनली रख देते हो, ओपन रख देते हो, एक सोर्स खुला छोड़ देते हो हवा आने का, तो उसको बोलते हैं एरोबिक। एक होती है एनएरोबिक, एनएरोबिक होती है जहाँ पे आप ओपन सोर्स नहीं छोड़ते। ठीक है, तो ये होती है, एक होती है एरोबिक जहाँ पे आप ओपन सोर्स छोड़ देते हो, वहाँ पे हवा आने देते हो। एक होती है एनएरोबिक। ठीक है, तो कंपोस्टिंग भी दो टाइप की होती है, लैंड फिलिंग आपने देख लिया, इंसिनरेशन देख लिया। इसके अलावा जो साइंटिस्ट है उन्होंने और क्या बताया है कि मतलब ये तो चलो अगर आप ये चीज़ें करोगे तो इससे ठीक है आपका कंपोस्ट जो है वो डिकम्पोज हो जाएगा, ठीक है, इससे वो हो जाएगा, लेकिन इससे क्या होगा, पोल्यूशन होने के भी चांसेस है, एयर पोल्यूशन, सॉइल पोल्यूशन, ठीक है, लैंड पोल्यूशन, तो इससे पोल्यूशन होने के चांसेस हैं। तो मैक्सिमम चीज़ें हैं कि भाई अगर आपका कोई सॉलिड वो वेस्ट है उसको रीयूज करो, रिसाइकिल करो, ठीक है, ये चीज़ ये सबसे इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो मेनली ये साइंटिस्ट बोलते हैं। तो अगर सॉलिड वेस्ट को मैनेज मैनेज करना है तो उसमें हमें तो ये बस डेफिनेशंस बतानी थी। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमें केवल डेफिनेशन बतानी थी, तीनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है, सी, ठीक है। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एसिड रेन के बारे में बताना, बहुत ही इसमें बेसिक क्वेश्चन है इस वाले टेस्ट में, ठीक है। तो सबसे पहले it occurs only in tropics area. देखो अब आप ये चाहते हो कि एसिड रेन के बारे में क्या चीज सही हो सकती है, ठीक है, एसिड रेन के बारे में। अब देखो इसमें पूछा है क्या चीज सही नहीं है। सबसे पहले तो हमें बताना है कि क्या चीज सही नहीं है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। सबसे पहले निशान लगा लो, गलत बतानी है, ठीक है। सबसे पहले इट अकर्स ओनली, क्या ऐसा है कि एसिड रेन केवल और केवल ट्रॉपिकल एरियाज में हो सकती है? बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। It is caused by reaction of oxides of sulphur and nitrogen with water, बिल्कुल भाई सल्फर और ऑक्साइड के जो वाटर uh, के रिएक्शन से ये हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है। थर्ड बोले one of the reasons for the plague on the Taj Mahal is the acid rain in the region, बिल्कुल वन एक रीजन था ताजमहल पे प्लेग जमने का, वो थी एसिड रेन, ये आप सभी को पता होगा, ठीक है, लगभग सबको ये चीज पता है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन बिल्कुल सही है, तो मतलब ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो हमें बतानी है कौन सी स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि नोट करेक्ट वाली स्टेटमेंट बतानी है। तो हमारी आप सभी को पता है केवल एक स्टेटमेंट रॉन्ग है, वो है फर्स्ट वाली, ठीक है, किसके बारे में, एसिड रेन के बारे में, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो गया हमारा कंप्लीट, तो बिल्कुल आसान क्वेश्चन था, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड आंसर हो गया ए। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें किसके बारे में बताना है, हम्म, मेरे ख्याल से स्क्रीन चेंज हो गई है, ठीक है। सबसे पहले था, फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें बताना है हिंदू मैरिज एक्ट के बारे में कि वहां पे प्रोसीजर फॉर डिवोर्स क्या है। तो सबसे पहले बोल रहे हैं वहां पे it lays down the law for divorce which applies to Hindus only. सबसे पहले हिंदू मैरिज एक्ट में केवल हिंदूज के लिए जो डाइवोर्स के लॉज है वो अप्लाई होते हैं। तो ध्यान रखना है, एक चीज क्या ध्यान रखनी है कि केवल हिंदूज के लिए नहीं, हिंदूज में वहाँ पे सिख्स हो गए, बुद्धिस्ट हो गए, जैन्स हो गए, ये भी इंक्लूड होते हैं, ठीक है। केवल हिंदूज यहाँ पे इंक्लूड नहीं होते, तो ये स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग होगी, ठीक है। ओनली वाली स्टेटमेंट्स को तो वैसे ही ध्यान से पढ़ा करो। सेकंड है it is mandatory to give six month time to the parties time to withdraw their pleas. बोल रहे हैं कि ये सिक्स मंथ का टाइम देता है, बिल्कुल आप सभी ने देखा होगा कि ये सिक्स मंथ का एक रिकंसिलेशन टाइम देता है कि भाई आपका सुलझा मतलब सुलझेड़ा हो जाए, कुछ ऐसा हो जाए, तो सिक्स मंथ का टाइम बिल्कुल ये देते हैं। थर्ड बोल रहे हैं a petition for divorce by mutual consent can be filed only a year after marriage. बिल्कुल म्यूचुअल अगर कंसेंट से आप डाइवोर्स दे रहे हो तो ये जो फाइल है ये केवल और केवल एक साल बाद हो सकती है मैरिज के। ये स्टेटमेंट भी हमारी क्या है, बिल्कुल सही है, ठीक है, ये स्टेटमेंट भी हमारी बिल्कुल सही है। तो अब हमें बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट सही है। तो देख लो भाई कौन सी स्टेटमेंट सही है, जिस पे सही के निशान लगा रखे हैं वो सही है और जिस पे गलत के निशान लगा रखे हैं वो गलत है। तो आंसर हमारा क्या हो गया, सी, मतलब सेकंड एंड थर्ड सही है, फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, ठीक है। तो ये आसान सा क्वेश्चन था आ, हिंदू मैरिज एक्ट के बारे में। तो ये क्वेश्चन हो गया हमारा कंप्लीट। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें बताना है business ready project is recently seen in news is an initiative of. ये बिजनेस रेडी प्रोजेक्ट जो है वो किसका प्रोजेक्ट है, बिजनेस रेडी प्रोजेक्ट जल्दी बताओ भाई ये किसका प्रोजेक्ट है, ठीक है, जल्दी बताओ।
ठीक है, तो ये किसका प्रोजेक्ट है? ये वर्ल्ड बैंक का प्रोजेक्ट है। किसका प्रोजेक्ट है? ये वर्ल्ड बैंक का प्रोजेक्ट है, ठीक है। और इसमें बिजनेस और इन्वेस्टमेंट के जो क्लाइमेट है उसको असेस किया जाएगा लगभग 180 कंट्रीज में, और उसके बाद बताया जाएगा भाई कौन सी कंट्री किस लेवल पे आती है, बिजनेस के लिए कितनी रेडी है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर आंसर हो गया बी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। कंबाला, कंबाला के बारे में सुना होगा, कंबाला, जलीकट्टू, ये इन चीजों के बारे में तो सुना ही होगा। अब आ जाते हैं कंबाला। कंबाला बोल रहे हैं एक ट्रेडिशनल बफलो रेस है, पैडी फील्ड्स में होती है, जहाँ पे स्लश और मड जो है तो वो भरे होते हैं। तो आप सभी को बताना चाहिए, बिल्कुल सही स्टेटमेंट दे रखी है। ये एक ट्रेडिशनल बफलो रेस होती है जो पैडी फील्ड्स में होती है, स्लश स्लश एंड मड से जो भरे होते हैं। सेकंड बोल रहे हैं ये मैसूर रीजन ऑफ कर्नाटका में होती है। एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखने की, कंबाला को बहुत सारे बच्चे याद कर ले कि कंबाला कहाँ का है, कर्नाटका का है, ठीक है। अगर आपने बस इतना याद किया ना तो ये आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा, क्योंकि जो मैसूर रीजन है वो अंदर की तरफ है। मान लो कि ये कर्नाटका है ना, तो ये ये मान लो हमारा ये वो कोस्टल एरिया है, ठीक है, ये ये हमारा मतलब इंडिया है, यहाँ पे मान लो कर्नाटका है, तो इसके अंदर वाले पार्ट में मैसूर आता है, जबकि जो ये कंबाला है ये कोस्टल एरियाज में मनाया जाता है। कहाँ पे मनाया जाता है? ये जो कोस्टल जो कर्नाटका है वहाँ पे ये मनाया जाता है कंबाला। मतलब आपने तुलुवा का रीजन सुना होगा ना, साउदर्न तुल्लू नाडु, तुल्लू, जहाँ पे तुल्लू लोग होते हैं, तो साउदर्न कर्नाटका या जो कोस्टल कर्नाटका है ना मेनली वहाँ पे ये मनाया जाता है, ना कि मैसूर रीजन में। ये स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो कर्नाटका में तो ये मनाया जाता है कंबाला, लेकिन ये मैसूर रीजन में नहीं मनाया जाता, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। तो ये मैसूर रीजन में नहीं होता है, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो कंबाला मेनली एक नॉन, मतलब अगर ट्रेडिशनल वे में देखा जाए तो ये एक नॉन कॉम्पिटिटिव मतलब स्पोर्ट है जो मेनली एनिमल की हेल्थ के लिए, उसके लिए मेनली किया जाता है, ठीक है। कोस्टल कर्नाटका में जैसे कि उडुपी हो गया, दक्षिण किंगडम हो गया, वहाँ पे मेनली मनाया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा, हमें बताने कौन सी स्टेटमेंट सही है, ठीक है। तो हमें सही स्टेटमेंट बतानी है, तो सही स्टेटमेंट बतानी है तो कौन सी होगी हमारी सही स्टेटमेंट? देख लो भाई, फर्स्ट स्टेटमेंट सही है, सेकंड स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है, तो हमारा आंसर क्या हो गया, ए, ठीक है। आंसर हमारा क्या हो गया, ए। तो ये क्वेश्चन भी अच्छे से पढ़ लो, कंबाला, ठीक है, ये हो गया क्वेश्चन कंप्लीट। जलीकट्टू कहाँ मनाया जाता है, मेरे को बताना है जलीकट्टू कहाँ मनाया जाता है। ये तो कंबाला हो गया, जलीकट्टू कहाँ मनाया जाता है बताना मेरे को, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोलता है, वन सेकेंड, ठीक है। तो आ, आ, हमें बताना है नाइट्रोजन पोल्यूशन के बारे में। बताओ भाई नाइट्रोजन पोल्यूशन के बारे में। सबसे पहले बोल रहे हैं ये ब्लू बेबी सिंड्रोम करता है, जो नाइट्रोजन पोल्यूशन है वो ब्लू ब्लू बेबी सिंड्रोम करता है। दूसरी एक्सेसिव यूज अगर हम कर देते हैं तो इससे नाइट्रोजन पोल्यूशन हो जाता है। और तीसरा बोल रहे हैं अगर इसका रन ऑफ हो जाए तो फील्ड से, तो ये यूट्रोफिकेशन भी कर सकता है। यूट्रोफिकेशन में क्या होता है, न्यूट्रिएंट्स का इंक्रीज हो जाना किसी वाटर बॉडी में। तो बिल्कुल अगर देखो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि भाई ये ब्लू बेबी सिंड्रोम कर देता है, मिथेनोग्लोबेनिया बोलते हैं इसको, मिथेनोग्लोबेनिया, ठीक है। तो आ, मतलब मेनली क्या होता है, ब्लड में अमोनिया का अमाउंट जो है वो ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। अमोनिया का अमाउंट ज़्यादा हो जाता है, उससे क्या हो जाता है, ब्लू बेबी सिंड्रोम हो जाता है, बेबी जो है वो ब्लू पड़ जाता है जिसमें हो जाता है, ठीक है। तो उसका ब्लड जो है वो इससे ज़्यादा बाइंड करता है, ऑक्सीजन से उतना ज़्यादा बाइंड नहीं करता, तो ब्लू बेबी सिंड्रोम हो जाता है। वो वो होता है नाइट्रोजन पोल्यूशन के कारण। Excessive use of nitrogen fertiliser nitrogen pollution करते हैं, बिल्कुल करते हैं। नाइट्रोजन का जो रन ऑफ है अगर वो हो जाए फील्ड से वाटर बॉडीज में तो उसको यूट्रोफिकेशन बोलते हैं, बिल्कुल न्यूट्रिएंट्स वहाँ के इंक्रीज हो जाते हैं। तीनों ही स्टेटमेंट जो है नाइट्रोजन पोल्यूशन के बारे में बिल्कुल हमारी सही दे रखी है, ठीक है। तो तीनों ही स्टेटमेंट सही है, तो हमें सही क्या बताना है, सही तो बताना है, सही है तो तीनों ही सही है, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या हो गया, सिक्स का आंसर सी, ठीक है। और मैक्सिमम लिमिट जो है वो अगर अगर आप बात करो नाइट्रेट की मैक्सिमम लिमिट क्या है हमारे वाटर लेवल में, मैक्सिमम जो लिमिट है ड्रिंकिंग वाटर में कितना हो सकता है नाइट्रेट, फिफ्टी पीपीएम, याद रखना, ठीक है। कितना हो सकता है, फिफ्टी पीपीएम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये स्टेट ध्यान रख लेना। अगर इससे ज्यादा होगा तो फिर वो बीमारी ही कोज करेगा हमारे किस कहाँ पे, ब्लड में, ठीक है, या फिर बॉडी में। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स कंप्लीट, आ जाते हैं सेवन पे। सेवन बताओ भाई, आ, हमें बतानी है टर्म बायो रेमिडिएशन का मतलब क्या है। कहाँ पे गया मेरा पेन? बायो रेमिडिएशन का मतलब क्या है? देखो आप, आप, आप इसके वर्ड से ही पता लगा सकते हो, ठीक है। बायो रेमिडिएशन का मतलब क्या होता है, बायो मतलब लिविंग ऑर्गेनिज्म और रेमिडिएशन मतलब अगर हम, हमें उससे उस चीज से कि, किसी चीज को ट्रीट करना हो उसको बोलते हैं बायो रेमिडिएशन। इसमें सबसे पहले बोल रहे हैं it is increase in concentration of a substance within a trophic level in certain issue. देखो अगर किसी ट्रॉपिक लेवल के अंदर ही किसी चीज की कंसंट्रेशन बढ़ रही है उसको क्या बोलते हैं, उसको क्या बोलते हैं, बायो एक्युमुलेशन। उसको क्या बोलते हैं, बायो एक्युमुलेशन। जब किसी एक ही ट्रॉपिक लेवल में किसी सब्सटेंस की कंसंट्रेशन बढ़ती है लिविंग ऑर्गेनिज्म में तो उसको क्या बोलते हैं, बायो मतलब लिविंग ऑर्गेनिज्म में, एक्युमुलेशन मतलब किसी सब्सटेंस का बढ़ जाना, तो उसको बोलते हैं बायो एक्युमुलेशन। सेकंड बोले it is application of biotic agents like micro organisms in the correction and recovery of environmental. अभी मैंने बोला बायोलॉजिकल ऑर्गेनिजम्स या एजेंट्स का यूज जब आप किसी चीज को uh, मतलब रेमेडी करने के लिए, करेक्शन करने के लिए, रिकवरी ऑफ environmental डैमेज के लिए करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, बायो रेमिडिएशन बोलते हैं। बिल्कुल ये स्टेटमेंट सही है। तीसरा बोले it is increase in concentration of a substance in body of consumers and as one move up the food chain. बोल रहे हैं जब आप फूड चेन में एक से ऊपर जाते हो, मतलब फूड चेन में वन ट्रॉपिक लेवल से अनदर ट्रॉपिक लेवल पे जाते हो, तो ये बोल रहे हैं कि यहाँ पे कंसंट्रेशन इंक्रीज होती है सब्सटेंस की, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं बायो मैग्निफिकेशन। उसको क्या बोलते हैं, बायो मैग्निफिकेशन। जब आप एक ट्रॉपिक लेवल से अनदर ट्रॉपिक लेवल पे जाते हो और किसी सब्सटेंस की कंसंट्रेशन इंक्रीज होती जाती है तो उसको बोलते हैं बायो मैग्निफिकेशन। अक्रॉस ट्रॉपिक लेवल किसी सब्सटेंस का इंक्रीज होते जाना और within trophic level bio accumulation. फिर फोर्थ बोल रहे हैं it is the practice of commercial exploitation of bio chemical और जेनेटिक मटेरियल्स which occurs naturally, और उनका बिना उनको पता लगाएं। मान लो कि मान लो कोई ट्रेडिशनल रिसोर्सेज है, ठीक है, बायोकेमिकल रिसोर्सेज हैं, और अगर आप उसको कमर्शियल एक्सप्लोइटेशन कर रहे हो तो उसको बोलते हैं बायोपायरेसी। उसको क्या बोलते हैं? बायोपायरेसी, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, ठीक है। तो बायोपायरेसी बोलते हैं। तो हमें तो केवल डेफिनेशन पूछी थी, हमें तो सारे पता है, ठीक है। तो भाई के इस डेफिनेशन बायो रेमेडिएशन का मतलब होता है बायोलॉजिकल एजेंट्स का यूज करना इन्वायरमेंटल डैमेज को रिकवर करने में या फिर करेक्शन करने में, बायो रेमेडिएशन कहलाता है। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है भाई। तो ये क्वेश्चन हो जाता है हमारा कंप्लीट। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बोल रहे हैं सॉलिड वेस्ट रूल्स और ई वेस्ट रूल्स कहाँ पे नोटिफाई है, किस एक्ट में नोटिफाई है, जल्दी बताओ भाई, ये तो क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। इसके अलावा bio med waste, plastic waste rules, ये सारे ही इसके अंडर आए हैं, मतलब इसी एक्ट के अंदर आए हैं जो जो अभी जिसका जिसका आंसर होने जा रहा है। तो इसका आंसर हमारा क्या है, इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट। तो ये सारे ही एक्ट जो एक्ट बने हैं, जो रूल्स आए हैं, ये किसके अंडर आए हैं, इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट के अंडर। किसके आए हैं, इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट के अंडर, ठीक है। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, वन सॉरी टू, ठीक है। तो ये हो गया कंप्लीट। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है, नाइन्थ क्वेश्चन। नाइन्थ क्वेश्चन हमारा किस लिए है, आर्टिकल 299 के बारे में कि आर्टिकल 299 आर्टिकल हमारा किसके लिए है, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशन का 299 आर्टिकल हमारा किसके लिए है, तो बोल रहे हैं कि भाई कौन टू नाइनटी नाइन बोल रहा है contract made in exercise of executive power of union of a state. आप एक चीज देखो, आपने ये सारे तो नहीं पढ़े होंगे, सुप्रीम कोर्ट 124 के आसपास है, ठीक है, यूपीएससी भी वहीं पे है, ऑफिशियल लैंग्वेजेस ये लगभग अलग जगह आते हैं, लेकिन इसका मतलब ये जो है ये वही है। Contract made in exercise of executive power of union और ऑफ अ स्टेट। बोल रहे हैं कि सबसे पहले 298 में ये बताया गया अभी सेंटर और स्टेट जो है ना वो कोई भी कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं, मतलब कोई भी ट्रेड कर सकते हैं, कोई भी कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं, किसी भी लैंड को डिस्पोज यूज कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है, वो 298 में दिया गया है। लेकिन जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट जो भी कॉन्ट्रैक्ट करेगी ना, जो भी कॉन्ट्रैक्ट करेगी वो किसके आ, मतलब नाम से करेगी, वो करेगी मतलब अगर सेंट्रल गवर्नमेंट है वो प्रेसिडेंट के नाम से करेगी, और जो स्टेट गवर्नमेंट है वो किसके नाम से करेगी, वो करेगी गवर्नर के नाम से, ठीक है। ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। और जो भी कॉन्ट्रैक्ट होंगे वो कैसे होंगे, राइटिंग में होंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ध्यान रखना। तो contract made in exercise of executive power of union और स्टेट वो आते हैं आर्टिकल 299 में, वो किसके नाम से होते हैं, प्रेसिडेंट के नाम से होते हैं। तो बस यही है, कोई आर्टिकल 299 में करंट अफेयर्स में आया था, इसीलिए ये न्यूज में है, ठीक है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे, ठीक है। टेन हमें क्या बोल रहा है, हमें बताना है ENVIRONMENT के ग्लोबल ENVIRONMENT को प्रोटेक्ट करने के ग्लोबल एफर्ट्स के बारे में कि सबसे पहले क्या हुआ था भाई, जल्दी जल्दी बताओ इनमें से क्या पहले हुआ था और क्या, कौन सा बाद में हुआ था, ठीक है। आप सभी को बताना चाहिए ब्रंटलैंड रिपोर्ट कब आई थी, 1987 में।
अब ये इन्वायरमेंट एंड डेवलपमेंट, इसी को अर्थ समिट भी बोलते हैं, ठीक है। ये कब हुआ था? 1992 में। उसके बाद है United Nation Conference on Human Environment, ये सबसे पहले स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस हुई थी, ये कब हुई थी? 1972 में, ठीक है। और क्योटो प्रोटोकॉल कब हुआ था? 1997 में। अब बताओ भाई इनमें से सबसे पहले कौन सा हुआ था, ठीक है। अब जल्दी बताओ, इसमें अर्लीस्ट बताना ना, इनमें सबसे पहले कौन सा हुआ था। तो आप सभी को दिख रहा है इनमें से सबसे पहले कौन सा हुआ था, इनमें सबसे पहले हुआ था हमारा conference on human and environment, ठीक है। इनमें से कौन सा हुआ था? Conference on human and environment. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, तो ये हमारा क्वेश्चन हो चुका है कंप्लीट। आगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ईयर्स पता होने चाहिए बस, हो जाएगा आपका। Question number eleven, question number eleven हमें क्या बोलता है? एनएरोबिक डिकम्पोजिशन। अभी डिकम्पोजिशन बता रही थी एरोबिक और एनएरोबिक, ठीक है, दो टाइप का होता है, ठीक है, अभी थोड़ी देर पहले ही बताया था। तो anaerobic decomposition occurs in the absence of oxygen and a lot of energy is produced in this process. तो आप सभी को पता है कि एनएरोबिक डिकम्पोजिशन जो है वो बिल्कुल एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में होता है और यहाँ पे बहुत सारी एनर्जी प्रोड्यूस होती है। बिल्कुल anaerobic decomposition kills seeds of weeds and germs present in the waste. ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है कि एनएरोबिक डिकम्पोजिशन में जो सीड्स हैं वो मतलब किल हो जाते हैं, तो ये भी स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। दोनों स्टेटमेंट सही है, तो हमारा आंसर क्या हो गया? सी। बिल्कुल ही मतलब आसान क्वेश्चन था, करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है एनारोबिक डिकम्पोजिशन के बारे में, आराम से आप कर लोगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी हो जाता है हमारा सही, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं अपने नेक्स्ट उस पे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है? National automated fingerprint identification system के बारे में बताना है, ठीक है। देखो भाई, सबसे पहले बोले हैं कि ये एक वेब बेस्ड एप्लीकेशन है जो सर्व करती है as a central repository of criminal fingerprints. तो आप सभी को बताना चाहिए, बिल्कुल ये एक सेंट्रल रिपोजिटरी है। ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने अभी जितनी भी सेंट्रल एजेंसीज हैं उनको ये बोला है कि भाई आप जो एन ए एफ आई एस है, national automated fingerprint and identification system है, इसमें अपना डेटा दे दो जितना भी क्रिमिनल के फिंगरप्रिंट्स का है वो सारा। It it assigns a unique ten digit national fingerprint number to each person arrested for a crime. बिल्कुल इसमें टेन डिजिट का एक नेशनल फिंगरप्रिंट नंबर प्रोवाइड किया जाएगा। थर्ड बोल रहे हैं इसको मैनेज करता है सी सी टी एन एस, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता करना कि इसको मैनेज कौन करता है, ठीक है। तो इसको मैनेज कौन करता है? इसको सी सी टी एन एस बिल्कुल भी मैनेज नहीं करता, इसको बोल इसको मैनेज करती है central fingerprint bureau N C R B. आपने नाम सुना होगा, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो पे एक नेशनल फिंगरप्रिंट ब्यूरो है, वो इसको कंट्रोल करती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। तो इसको ये मैनेज नहीं करता। तो question number sorry question number जो थर्ड है वो मतलब स्टेटमेंट थर्ड रॉन्ग है, फर्स्ट एंड सेकंड करेक्ट है। तो हमें पता नहीं करेक्ट कितनी है, तो आप सभी को दिख रहा है अभी दो स्टेटमेंट जो है वो हमारे इसमें क्या है, करेक्ट है, ठीक है। दिख गया किसके बारे में है, national automated fingerprint identification system. जितने भी क्रिमिनल्स हैं उनके सारे फिंगरप्रिंट्स यहाँ पे क्या किए जा रहे हैं, इकट्ठे किए जा रहे हैं, ठीक है। अब आगे नई स्पीसीज, डोडो क्वागा थाइलासाइन स्टीलर सी काउ, ये क्या है भाई? ये क्वेश्चन गलत हो गया ना फिर आपका, फिर आप क्या ही कर रहे हो, जल्दी जल्दी से इसका आंसर सही लगाओ, ठीक है। इसका इसका आंसर बिल्कुल भी गलत नहीं होना चाहिए। तो इसके अलावा और किसकी स्पीसीज आती है, मतलब कुछ टाइगर की स्पीसीज आती है, जावा सुमात्रा वाली, बाली जावा सुमात्रा, ठीक है।
यहाँ के भी वो स्पीसीज आती हैं। तो सबसे पहले पता होना चाहिए डोडो, क्वागा, थाइलासाइन। थाइलासाइन कहाँ की थी? ऑस्ट्रेलिया, वहां से ये हो गई है। क्वागा कहाँ की थी? अफ्रीका। डोडो कहाँ की थी? मॉरिशस। स्टीलर शीकाउ कहाँ की थी? रशिया। ये क्या हो गई है? एक्सटिंक्ट हो गई हैं। तो ये सारे क्या हैं? एक्सटिंक्ट स्पीसीज हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। तो ये सारी स्पीसीज किस क्या है? एक्सटिंक्ट स्पीसीज हैं। स्टीलर सीकाउ रशिया से हो गया, डोडो मॉरिशस से हो गया, क्वागा अफ्रीका से हो गया, थाइलासाइन ऑस्ट्रेलिया से हो गई है, ठीक है। तो ध्यान रखना इनका। ये हो गया हमारे कंप्लीट। आ जाते हैं हम नेक्स्ट पे। बोल रहे हैं कौन सा कंजर्वेशन प्रोजेक्ट कब आया है, ठीक है, जल्दी बताओ ये कौन सा कंजर्वेशन प्रोजेक्ट कब आया है, ठीक है। तो कौन कौन से अर्लीएस्ट है, सबसे पहले हमें बताना है अर्लीएस्ट, उसके बाद बताना है लेटेस्ट। अब ये आप कब बता पाओगे? ये आप जब बता पाओगे जब आप उनके ईयर बताओगे, ठीक है। तो सबसे पहले प्रोजेक्ट एलिफेंट कब आया था, स्नो लेपर्ड कब आया था, हैंगुल कब आया था और एशियाटिक लायन री इंट्रोडक्शन प्रोजेक्ट हमारा कब आया था, ये पता होना चाहिए आपको, ठीक है। तो बताओ भाई कब आया था, जल्दी जल्दी से देखो। प्रोजेक्ट एलिफेंट कब आया था आप सभी को पता है 1992 में आया था। कब आया था प्रोजेक्ट एलिफेंट? 1992 में आया था। प्रोजेक्ट स्नो लेपर्ड कब आया था? 2009 में आया था, बहुत लेट आया है, ठीक है। प्रोजेक्ट हैंगुल कब आया था? कश्मीर गवर्नमेंट लेके आई थी नाइनटीन सेवेंटीज में, ठीक है। कब आया था? नाइनटीन सेवेंटीज में आया था। एशियाटिक लायन री इंट्रोडक्शन प्रोजेक्ट ये कब आया था? 2004 में आया था। कब आया था? ये मिनिस्ट्री लेके आई थी environment forest and climate change वाली, ये 2004 में आया था। आप सभी को पता है जो एलिफ मतलब अगर अगर हम बात करें इनकी, क्या नाम लेते हैं, हैंगुल की, ये किस कैटेगरी में आता है? कंजर्वेशन स्टेटस आईयूसीएन का, ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड में आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना। स्नो लेपर्ड जो है ये किस में आता है? वल्नरेबल में आता है। किस में आता है? वल्नरेबल में आता है। प्रोजेक्ट एलिफेंट में एलिफेंट इंडेंजर्ड में आता है और एशियाटिक लायन भी किस में आता है? इंडेंजर्ड में आता है। ये चीजें ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। एक ऐसे ही प्रोजेक्ट फेमस है प्रोजेक्ट क्रोकोडाइल, कौन सा है? क्रोकोडाइल का प्रोजेक्ट, ये भी काफी ज्यादा फेमस है इन्हीं की तरह। ये कब आया था? 1975 में आया था और काफी सारे क्रोकोडाइल होते हैं तो उनका कंजर्वेशन स्टेटस अलग अलग होता है, ठीक है, तो उसकी अलग अलग स्पीसीज है। एक और फेमस प्रोजेक्ट है आप सभी को पता हो तो, प्रोजेक्ट टाइगर, जो हमने कल के टेस्ट में किया था, ये कब स्टार्ट हुआ था? 1973 में, ठीक है। तो ध्यान रखना प्रोजेक्ट टाइगर कब आया था, प्रोजेक्ट क्रोकोडाइल कब आया था, ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें हैं। और ये टाइगर भी किस कैटेगरी में आता है? इंडेंजर्ड कैटेगरी में आता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ध्यान रखना। तो क्वेश्चन नंबर 14, ये सारे ही हमें अरेंज करने थे अर्लीएस्ट से लेकर लेटेस्ट के बीच में, ठीक है। तो अर्लीएस्ट से लेकर लेटेस्ट के बीच में करने थे, तो बताओ भाई कौन कौन सा है। तो सबसे पहले आ गया थर्ड, फिर आ गया हमारा फर्स्ट, फिर आ गया हमारा फोर्थ और उसके बाद आ गया हमारा सेकंड, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 14 हमारा आंसर हो गया सी। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, मेरे ख्याल से अच्छे से हो गया होगा आपका ये। तो क्वेश्चन नंबर 14 आंसर हो गया सी। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है? क्वेश्चन नंबर 15, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 15 के लिए मेरे को स्क्रीन चेंज करनी पड़ेगी। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 15 हमें क्या बोलता है, which of the following harmful materials are found in e waste. E waste में कौन कौन से हार्मफुल मटेरियल्स मिलते हैं, जल्दी बताओ भाई कौन कौन से मिलते हैं। तो लेड, कैडमियम, क्रोमियम, ये सारे ही हमें ई वेस्ट में मिलते हैं। ठीक है, ध्यान रखना। तो आंसर हमारा क्या हो गया, सी। ठीक है, आसान सा क्वेश्चन था। आ जाते हैं नेक्स्ट। वैसे मतलब ये ई वेस्ट होता क्या है, मतलब इररिपेयरेबल कंप्यूटर या फिर जो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट होता है उसको बोलते हैं, जिसको रिपेयर नहीं किया जा सकता। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 15 आंसर हमारा हो गया सी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। क्वेश्चन नंबर 16 हमें किसके बारे में बताता है, यूट्रोफिकेशन ऑफ लेक के बारे में बताना है। यूट्रोफिकेशन ऑफ लेक क्या होता है, सबसे पहले बोले ये एक मैन मेड प्रोसेस है, नेचुरली नहीं होती। नहीं, नेचुरल एजिंग ऑफ लेक को भी यूट्रोफिकेशन बोलते हैं। ठीक है, लेकिन समटाइम्स ये मैन मतलब मैन मेड से ही एसेलरेट हो जाती है, तो उसको बोलते हैं एसेलरेटेड यूट्रोफिकेशन। ठीक है, जब मैन मेड प्रोसेस से किसी लेक की यूट्रोफिकेशन या नेचुरल एजिंग क्या हो जाती है, फास्ट हो जाती है, उसको एसेलरेटेड वो बोलते हैं, एसेलरेटेड यूट्रोफिकेशन, एसेलरेटेड यूट्रोफिकेशन। ठीक है, या ध्यान रखना इसको। तो ये मैन मेड प्रोसेस तो बिल्कुल भी नहीं है और नेचुरली होती है, बिल्कुल मतलब होती है, नेचुरली भी होती है, ये गलत दे रखा है इन्होंने, यूट्रोफिकेशन नेचुरली नहीं, नेचुरली होती है। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग होगी। सेकंड बोल रहे हैं the prime contaminants for eutrophication are nitrate and phosphate. बिल्कुल प्राइम कंटामिनेंट की बात करें तो प्राइम कंटामिनेंट कौन कौन है इनके यूट्रोफिकेशन में, नाइट्रेट और फॉस्फेट, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। तो क्वेश्चन नंबर 16 हमारी सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है और फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है, बी। बहुत इंपॉर्टेंट है ये ध्यान रखना। तो ये आंसर हो गया हमारा बी। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 16 आंसर हो गया बी। आ जाते हैं, अगर एसेलरेटेड यूट्रोफिकेशन आ जाए उसका मतलब क्या होता है, यूट्रोफिकेशन का मतलब क्या होता है, ये सारी चीजें आपको समझ में आ गई। तो क्वेश्चन नंबर 16 आंसर भी आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें किसके बारे में बताना है, दो चीजों के बीच में कंपेयर कर रखा है। As compare to wild life sanctuary, जो नेशनल पार्क होते हैं आर ग्रेटर, मतलब are given a greater degree of protection with human activity greatly restricted. आप सभी को पता है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट दे रखी है। नेशनल पार्क जो है उनमें ज्यादा डिग्री ऑफ प्रोटेक्शन होती है और उनमें जो ह्यूमन एक्टिविटी है वो ग्रेटली रिस्ट्रिक्ट भी होती है। सेकंड बोल रहे हैं wild life sanctuary do not have fixed boundary whereas the boundary of national park are well marked. ये भी स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की जो बाउंड्री है वो उतनी ज्यादा फिक्स नहीं होती, जबकि जो नेशनल पार्क है उसकी बाउंड्री जो है वो वेल मार्क होती है। थर्ड बोल रहे हैं unlike wild life sanctuary national parks are can be notified only by central government. नहीं, सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट दोनों ही इनको नोटिफाई कर सकते हैं। किसके अंडर, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंडर। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। स्टेट गवर्नमेंट भी इनको नोटिफाई कर सकती है। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। तो थर्ड स्टेटमेंट रॉन्ग है, first and second statement correct है। तो हमें बतानी है इसमें क्या करेक्ट स्टेटमेंट। तो आपको दिख रही है करेक्ट स्टेटमेंट कितनी है, केवल दो स्टेटमेंट इसमें हमारी करेक्ट है। ठीक है, और क्यों है वो भी आपको पता चल गया कि कौन इसके अंदर जो है वो डिक्लेयर कर सकता है। अब आ गया आपका किसके बारे में मतलब बता दिया वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंडर दोनों ही डिक्लेयर होते हैं। और इसके अलावा क्या नाम लेते हैं, नेशनल पार्क की बात करें अगर, चलो भाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करें, सबसे बड़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, सबसे छोटी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, सबसे अगर बड़ी की बात करें लार्जेस्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी है, जल्दी बताओ। Rann of Kutch wild life sanctuary कौन सी है, Rann of Kutch wild life sanctuary है, ठीक है, गुजरात में है। और सबसे छोटी स्मॉलेस्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे है, जल्दी बताओ स्मॉलेस्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे? बोर टाइगर रिजर्व जो महाराष्ट्र में है। कहाँ पे? बोर टाइगर रिजर्व जो महाराष्ट्र में है, बोर टाइगर रिजर्व महाराष्ट्र में, ये सबसे छोटी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ठीक है, ध्यान रखना, ठीक है। तो ये सबसे बड़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी है, सबसे छोटी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी है? ऐसे ही नेशनल पार्क सबसे बड़ा कौन सा है, सबसे छोटा कौन सा है, सबसे बड़ा कौन सा होगा जल्दी बताओ, सबसे बड़ा ये कौन सा होगा और सबसे छोटा वो कौन सा होगा, मतलब जो नेशनल पार्क है। सबसे बड़ा नेशनल पार्क है हेमिस नेशनल पार्क। सबसे बड़ा कौन सा है? हेमिस नेशनल पार्क जो कि लद्दाख में आप सभी को पता भी होगा। और सबसे स्मॉल है साउथ बटन जो अंडमान में, अंडमान में है, South Button national park, South Button national island national park ये अंडमान निकोबार में है, ठीक है। तो ये सबसे छोटा है, तो ध्यान रखना। तो मेरे को बताना फर्स्ट नेशनल पार्क को, ये तो सबको पता होगा शायद, फर्स्ट नेशनल पार्क कौन सा था? कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। दो क्वेश्चन मैंने अभी तक पूछे हैं, दोनों के कमेंट में कमेंट करना, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन हमारा ये क्वेश्चन हो गया कंप्लीट। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आंसर हो गया कंप्लीट। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मेरे को, हम्म, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है? सबसे पहले स्टेटमेंट, दो स्टेटमेंट दे रखी है, statement one, statement two. Statement one क्या है? सबसे पहले termites are counted among natural sources of methane like wetland, wild animals, livestock and geological features like volcano. बोल रहे हैं जो टर्माइट्स हैं उनको नेचुरल सोर्स ऑफ मीथेन में काउंट किया जाता है। तो आपको ये बताना है क्या ये स्टेटमेंट सही है, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है भाई, नेचुरल सोर्स ऑफ मीथेन पर ये वो करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं। सेकंड बोल रहे हैं methanogenic organisms that live in gut of termite. Termite के जो गट है वहां पे क्या रहता है, मिथेनोजेनिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो सेलुलोज को ब्रेक डाउन करते हैं एंड वहां से मीथेन निकालते हैं, इसलिए इनको मिथेनोग्लोबिन मतलब इसलिए इनको जो है नेचुरल सोर्स ऑफ मीथेन भी बोला जाता है। बिल्कुल बिल्कुल पहली स्टेटमेंट बिल्कुल सही और सेकंड उसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है, ए। ठीक है, बिल्कुल आसान सा था कि हमें बतानी थी करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है, तो दोनों ही इसमें जो है बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है, ठीक है, और ये इसका एक्सप्लेनेशन भी हमारा बिल्कुल करेक्ट है। अब आ जाता है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें बताना आयोनाइजिंग रेडिएशंस के बारे में। किसके बारे में? आयोनाइजिंग रेडिएशंस के बारे में। सबसे पहले बोल रहे हैं they include long wavelength ultraviolet X-ray and gamma rays. Electrically charged particle produced in nuclear processes can knock electrons out of atoms और molecules producing ions. Third बोल रहे हैं gamma rays passing through a cell can ionize water molecules near the DNA potentially causing DNA to break and damage living tissue. तो हमें बताना है इसमें से कौन सा सही नहीं है, हमें गलत स्टेटमेंट बतानी है, ठीक है। देखो इसमें से हमें गलत स्टेटमेंट बतानी है, ठीक है, गलत बतानी है। तो गलत कौन कौन सी है? सबसे पहले बोल रहे हैं इसमें लॉन्ग वेवलेंथ यूवी एक्सरे और गामा रेज है, तो आप सभी को बताना चाहिए जो ये यूवी एक्सरे गामा रे है ये इनकी वेवलेंथ क्या होती है, शॉर्ट वेवलेंथ होती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आयोनाइजिंग रेडिएशन जो ये है ना इनकी क्या है, शॉर्ट वेवलेंथ है, तो ये स्टेटमेंट तो बिल्कुल रॉन्ग है। सेकंड बोल रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिकली चार्ज पार्टिकल जो न्यूक्लियर प्रोसेस में प्रोड्यूस होते हैं वो इलेक्ट्रॉन को नॉक कर सकते हैं उनके एटम से और आयंस प्रोड्यूस कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं भाई। और गामा रेज जब पास होंगे किसी सेल से तो वाटर मोलिक्यूल्स को आयनाइज कर देंगे डीएनए के पास और डीएनए डैमेज हो जाएगा लिविंग टिश्यू में, बिल्कुल।
दोनों ही स्टेटमेंट ये नीचे वाली सही है, लेकिन ये आपको पता होना चाहिए कि भाई लॉन्ग वेवलेंथ का डायरेक्शन क्या है हमारे जो मतलब ईएम वेव्स में, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इनकी क्या होती है, शॉर्ट वेवलेंथ होती है, ठीक है। तो नॉर्मली जो ईएम रेडिएशंस होती हैं इनकी मतलब क्या क्या वो होती है, ठीक है, इनकी सीक्वेंस क्या होती है। अगर आप सीक्वेंस की बात करो तो सबसे आपको पता है रेडियो, सबसे ज़्यादा वेवलेंथ होती है हमारी रेडियो वेव्स की, उसके बाद होती है माइक्रोवेव्स की, फिर हमारी होती है इंफ्रा रेड जो वेव्स होती हैं उनकी, उसके बाद होती है हमारी विजिबल, उसके बाद ये आ जाती है हमारी यूवी, ठीक है, एक्सरे और गामा रे, ठीक है, जो भी है गामा जैसे भी लिखते हो आप गामा रे, ठीक है। तो ये है इनकी वेवलेंथ की सीक्वेंस। अगर हम सबसे ज़्यादा जो वेवलेंथ है अगर यहाँ पे है और सबसे जो कम वेवलेंथ है वो यहाँ पे है, तो ये जो ये लास्ट वाली है ये शॉर्ट वेवलेंथ की है, शॉर्ट वेवलेंथ की है ये आयोनाइजिंग रेडिएशंस, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 19, क्वेश्चन नंबर 19 हमारा क्वेश्चन हो जाता है कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर 19 बट क्या बताना था हमें, गलत स्टेटमेंट बतानी थी, तो केवल एक स्टेटमेंट इसमें गलत है और सारे स्टेटमेंट्स हमारे इसमें क्या है, सही है, ठीक है। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 20, इकोलॉजिकल सक्सेशन के बारे में बताना। इकोलॉजिकल सक्सेशन क्या होता है भाई, जल्दी बताओ, इकोलॉजिकल सक्सेशन क्या होता है। बोले ecological succession is defined as process in which one generation of species replaces another without allowing other to grow. क्या इसको ही इकोलॉजिकल सक्सेशन बोलते हैं? आप सभी को पता है इकोलॉजिकल सक्सेशन में क्या होता है, mainly fair and predictable change होता है किसी भी स्पीसीज की कंपोजिशन में, उसको इकोलॉजिकल सक्सेशन बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ पे किसी भी मतलब जब कोई भी सक्सेशन होता है तो कोई भी स्पीसीज किसी एरिया को कोलोनाइज करती है, वहाँ पे रहती है काफ़ी टाइम तक, फिर बाद में वहाँ से डिसअपियर हो जाती है, ठीक है। तो आ, मतलब जो भी उसमें सीरियल स्टेजेस आती हैं तो उसको सीरीज बोलते हैं, जो जो भी स्टेज पे वो रहती है उसको सीरीज बोलते हैं। तो आप सभी को पता होगा प्राइमरी सक्सेशन, सेकेंडरी सक्सेशन, ये चीज़ें होती है। तो इकोलॉजिकल सक्सेशन की ये तो डेफिनेशन बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो इकोलॉजिकल सक्सेशन इसको तो नहीं बोलते हैं। सेकेंड है primary succession takes place. Primary succession क्या होता है, जहाँ पे बिल्कुल पहली बार कोई चीज मतलब आती है, takes place in area that are newly expose, बिल्कुल जो न्यूली एक्सपोज होते हैं और एसेंशियली लाइफलेस होते हैं, वहाँ पे जब सक्सेशन होता है उसको बोलते हैं प्राइमरी सक्सेशन। और यहाँ पे जो स्पीसीज आती है उनको पॉइनर स्पीसीज भी बोलते हैं, इनको क्या बोलते हैं, पॉइनर स्पीसीज भी बोलते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़, ठीक है। तो जब सेकेंडरी सक्सेशन होता है तब बेसिक हो सकता है कि भाई एक जनरेशन दूसरे जनरेशन ऑफ स्पीसीज को रिप्लेस करती है, लेकिन इकोलॉजिकल सक्सेशन की डेफिनेशन वो नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर 20 सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, फर्स्ट स्टेटमेंट हमारी इनकरेक्ट है, तो हमें बतानी है करेक्ट स्टेटमेंट। दिख रहा है नीचे करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है, तो करेक्ट कौन सी है, केवल सेकंड स्टेटमेंट इसमें करेक्ट है, ठीक है, बिल्कुल आ, सही क्वेश्चन है ये, क्वेश्चन नंबर 20, ठीक है। Ecological succession, primary succession, secondary succession किसको बोलते हैं, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन था। अब ये आ गया हमारा करंट अफेयर्स। अगर आपने करंट अफेयर्स पढ़े होंगे उस मंथ के तो बिल्कुल आपको पता होगा। सबसे पहले फर्स्ट लॉस डिफॉल्ट गारंटी क्या है, फर्स्ट लॉस डिफॉल्ट गारंटी क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, जल्दी से बताओ, सबका ठीक होना चाहिए।
अभी आरबीआई ने इसको अप्रूव कर दिया, ये है क्या, देखो नीचे पढ़ो। सबसे पहले बोल रहे हैं it is contractual agreement between bank, non bank financial companies and lending service provider whereby the lending service provide guarantees to compensate the bank. बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। इसमें क्या है, मान लो कि बैंक या फिर नॉन बैंक को पैसे देने हैं, ठीक है, किसी क्लाइंट को उनको लोन पे देने हैं, मान लो ये है हमारा क्लाइंट, तो इनके बीच में एक आएगा मीडिएटर, इनको बोलते हैं लेंडिंग सर्विस प्रोवाइडर। ये क्या बोलता है, आप इसको पैसे दे दो, अगर इसने बाई चांस मान लो कि कोई वो किया ना, क्या बोलते हैं, डिफॉल्ट किया, तो हम उसकी देंगे, तो इसको हम उस पैसे को देंगे, तो इसको बोलते हैं फर्स्ट लॉस डिफॉल्ट गारंटी। ये जो लेंडिंग सर्विस प्रोवाइडर, प्रोवाइडर्स हैं, ये फर्स्ट लॉस डिफॉल्ट गारंटी बोल रहे हैं कि अगर इसने डिफॉल्ट किया तो हम उसका पैसा देंगे, ये है, ठीक है, ये है लेंडिंग सर्विस प्रोवाइडर्स। सेकंड बोले हैं losses only to certain threshold are covered under this agreement. तो ये स्टेटमेंट, ये स्टेटमेंट भी हमारे बिल्कुल सही है कि भाई कुछ ही हद तक ही इसमें मेनली कुछ थ्रेशोल्ड तक ही इसमें लॉसेज कवर है बिल्कुल। Lending service provider providing default loss guarantee must be incorporated as an, हाँ ये भी बोला गया अभी रिसेंटली ये बोला गया कि भाई जो लेंडिंग सर्विस प्रोवाइडर हैं जो भी फर्स्ट जो डिफॉल्ट लॉस गारंटी दे रहे हैं उनको एज अ कंपनी रजिस्टर करना चाहिए कंपनीज एक्ट में। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, अभी ये बोला गया आरबीआई ने सब बोला है, तो थर्ड स्टेटमेंट भी करेक्ट है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट भी करेक्ट है, सेकंड स्टेटमेंट भी करेक्ट है, थर्ड स्टेटमेंट भी करेक्ट है, तो हमारा आंसर इसका क्या हो जाता है, डी। और आरबीआई ने इसको क्या किया है, अप्रूव किया है, ठीक है। तो फर्स्ट लॉस डिफॉल्ट गारंटी मतलब अगर कोई फर्स्ट टाइम पे लॉस करता है तो हम उसको मतलब जो भी आप डिफॉल्ट करेगा उसका पैसा हम भरेंगे, तो उसको बोलते हैं लेंडिंग सर्विस प्रोवाइडर, ठीक है, ध्यान रखना इसको। तो ये है फर्स्ट लॉस डिफॉल्ट गारंटी। तो क्वेश्चन नंबर 21 हमारा आंसर हमें लगाना था करेक्ट आंसर, तो तीनों ही करेक्ट है, तो हमारा आंसर क्या हो गया, डी। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, <clears throat> ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, क्वांटम फिजिक्स के बारे में बोल रहे हैं। Quantum physics is the study of matter and energy at most fundamental level and it aims to uncover the properties and behaviours of very building blocks of nature. आप सभी को पता है बिल्कुल क्वांटम फिजिक्स में यही पढ़ा जाता है। सेकंड बोल रहे हैं quantum effect only manifest at very small length and mass scale और इवन टेम्परेचर अप्रोच एब्सोल्यूट जीरो। आप सभी को पता है बिल्कुल यहीं पे जो क्वांटम इफेक्ट है वो अप्लाई होता है, तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट दे रखी है, तो दोनों ही स्टेटमेंट सही है, तो हमें पता नहीं करेक्ट स्टेटमेंट, करेक्ट स्टेटमेंट क्या है क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर 22 आंसर क्या हो गया, सी, ठीक है, आसान सा था। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोलता है, most herbicides are toxic to mammals, herbicides become concentrated in food web. बोल रहे हैं कि ज्यादातर जो हर्बिसाइड्स होते हैं वो क्या होते हैं, टॉक्सिक, टॉक्सिक होते हैं मैमल्स को, बिल्कुल टॉक्सिक होते हैं मैमल्स के लिए। हर्बिसाइड जो होते हैं वो फूड वेब में क्या हो जाते हैं, कंसेंट्रेट हो जाते हैं, इसीलिए तो हार्मफुल होते हैं। तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल सही है और एक्सप्लेनेशन भी सही दे रखा है, ठीक है, बिल्कुल सही क्वेश्चन है ये।
तो ये सारा सही हो गया। तो हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, ओजोन लेयर डिप्लीशन। जो ओजोन लेयर अगर डिप्लीट हो जाए तो उसके पॉसिबल इंपैक्ट्स क्या हो सकते हैं। देखो भाई हो तो कुछ भी सकता है, ठीक है, मतलब जब ऐसे क्वेश्चंस आते हैं ना उनमें लगभग सारे ही मिलते हैं। बोले प्लांट फॉर्मेशन उसके टाइमिंग में डिले हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। ट्रोपोस्फेरिक ओजोन बढ़ जाएगी, बढ़ जाएगी भाई, क्योंकि ओजोन वहाँ पे है, यहाँ पे ट्रोपोस्फेरिक ओजोन बढ़ जाएगी, ग्लोबल वार्मिंग भी बढ़ जाएगी, सॉरी ग्लोबल वार्मिंग नहीं, ट्रोपोस्फेयर में रिलेटिवली कूल हो जाएगी, ठीक है, याद रखना, ये रखना, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है और इंपॉर्टेंट भी स्टेटमेंट है। आपको उल्टी लगेगी कि वहाँ पे वार्मिंग हो जाएगी, नहीं, वहाँ पे क्या होता है, मान लो जब ओजोन लेयर होती है, ओजोन लेयर क्या करती है, यूवी रेज को अपने में वो कर लेती है, पकड़ लेती है, और वहाँ पे वहाँ पे वार्मिंग हो जाती है एटमॉस्फेयर की, अपर ट्रोपोस्फेरिक वार्मिंग हो जाती है। लेकिन जब ओजोन लेयर के डिप्लीशन हो जाएगी, वहाँ नहीं होगी तो यूवी रेज को नहीं पकड़ पाएगी, तो इसका मतलब कंपेरेटिवली वहाँ पे रिलेटिवली कूलिंग हो जाएगी वहाँ ट्रोपोस्फेयर की, अपर ट्रोपोस्फेयर की, ठीक है, इसलिए ये बोल रहे हैं। फोर्थ बोल रहे हैं increase incidence of cataract in human, human में कैटरेक्ट के इंसिडेंट है वो भी बढ़ जाएंगे, तो सारी चीजें हो जाएंगी। तो हमें बताना है करेक्ट आंसर, तो सारे ही हो जाएंगे। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर हमारा आंसर क्या हो जाता है, डी। तो आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर आंसर हो गया डी। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव हमें क्या बोलता है, a zone of gradual but continuous change from one ecosystem to another where there is no sharp boundary between two in terms of species composition, इसको बेस्ट क्या बोलते हैं, जल्दी बताओ भाई। ग्रेजुअल और जब आप एक इकोसिस्टम से अनदर इकोसिस्टम में जाते हो उसमें ग्रेजुअल और कंटिन्यूअस चेंज होता है, कोई इतनी ज़्यादा स्पीसीज चेंज नहीं होती, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं इकोलाइन। इकोलाइन हैबिटेट होता है किसी स्पीसीज का, कोई जगह है जहाँ पे वो रहती है। नीचे क्या होती है, फंक्शनल स्पेशलाइजेशन किसी स्पीसीज का वहीं पे होता है, किसी एक स्पीसीज का यानी कि एक ही हो सकता है, ठीक है। तो इकोलाइन ही ऐसी डेफिनेशन है जो ऐसी चीज को बताती है। इकोटोन के नाम सुना होगा, ये भी ट्रांजिशन जोन होता है, दो इकोसिस्टम के बीच का जो जोन होता है उसको बोलते हैं इकोटोन। यहाँ पे क्या होता है, एक एज इफेक्ट होता है, आपने सभी ने पढ़ा होगा एज इफेक्ट, मतलब वहाँ पे कंपेरेटिवली ज़्यादा स्पीसीज होती है। इस मतलब मान लो कि दो इकोसिस्टम है, यहाँ की भी स्पीसीज यहाँ पे मिलेंगी, यहाँ की भी स्पीसीज यहाँ पे मिलेंगी, ठीक है। तो यहाँ पे स्पीसीज का जो डाइवर्सिटी है वो ज़्यादा होती है, उसको बोलते हैं एज इफेक्ट, ठीक है। तो यहाँ पे होती है एज इफेक्ट, इकोटोन का नाम सुना होगा, ठीक है। तो ये है कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें। तो ये क्या होता है, इकोक्लाइन, इकोटोन, सारी चीज़ ध्यान रखना। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव आंसर हो जाता है सी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स पे। हमें बायोडाइवर्सिटी हॉट स्पॉट्स को आइडेंटिफाई करना। आप सभी को पता है टोटल थर्टी सिक्स हॉट स्पॉट्स हैं टोटल वर्ल्ड में। हॉट स्पॉट की डेफिनेशन आती है, तीन चीजें ध्यान में आनी चाहिए। सबसे पहले वहाँ पे स्पीसीज रिचनेस ज्यादा होती है, वहाँ पे हाई एंडेमिज्म होता है, और जितनी भी स्पीसीज रिचनेस होती है वहाँ पे थ्रेट, उनको उनको खत्म होने का थ्रेट भी होता है, थ्रेट परसेप्शन भी होता है, उनको बोलते हैं इन्वेजिव स्पीसीज का प्रेजेंस कोई भी बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट को आइडेंटिफाई करने में वो नहीं होता। तो सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है, फर्स्ट थर्ड एंड फोर्थ जो है वो करेक्ट स्टेटमेंट है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना। डेफिनेशन में ही आ जाती हैं चीजें कि भाई बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट को आइडेंटिफाई करने के तीन तरीके हैं, स्पेसिफिक रिचनेस, हाई एंडेमिज्म और थ्रेट परसेप्शन, ठीक है। अब एक चीज ध्यान रखना, इंडिया में वैसे टोटल वर्ल्ड में छत्तीस बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है उसमें से चार जो है वो इंडिया में, कौन कौन से, एक तो हिमालयाज, ठीक है, एक तो है हिमालयाज, एक है वेस्टर्न घाट्स, ठीक है, एक है वेस्टर्न घाट्स, एक है इंडो बर्मा, एक है इंडो बर्मा और एक है सुंदालैंड, एक है सुंदालैंड, अंडमान निकोबार का एरिया, ठीक है। तो ध्यान रखना, तो ये चार एरियाज हैं जो बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स में, हॉटस्पॉट में आते हैं इंडिया में, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना इन चीजों को, ठीक है। और इसमें ऐसा माना जाता है, ये तो होगी, ठीक है, तो ये होगी कितनी, मतलब इसमें लगभग 1600, मतलब सोलह, लगभग 1500 स्पीसीज ऑफ वेस्कुलर प्लांट्स होनी चाहिए। सबसे पहले तो वेस्कुलर प्लांट्स के लगभग 1500 स्पीसीज होनी चाहिए कम से कम, या उससे ज़्यादा। और थ्रेट परसेप्शन में अप्रोक्स 70% वो खत्म हो गई हो, कुछ ऐसा होना चाहिए, ठीक है। तो ये दो चीज़ें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं किसी हॉटस्पॉट को डिक्लेयर करने में कि भाई इतना थ्रेट परसेप्शन है वहाँ पे कि लगभग 70% स्पीसीज जो है वहाँ की खत्म हो गई हो, और 1500 लगभग वेस्कुलर प्लांट्स की जो स्पीसीज है वो वहाँ पे क्या हो, एंडेमिक हो, एंडेमिक, ठीक है, एंडेमिक हो, वो केवल वहीं पे मिलती हो। तो ये हमें बताता है, इससे हमें पता चलता है स्पीसीज रिचनेस के बारे में, इससे एंडेमिज्म के बारे में और इससे थ्रेट परसेप्शन के बारे में। ये तीन चीजें बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चन नंबर 26 आंसर हो गया सी। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा किसके बारे में, ओजोन के बारे में बोल रहे हैं। It can only be formed naturally in the atmosphere, ये केवल एटमॉस्फेयर में नेचुरली बन सकती है, तो भाई बाहर क्यों नहीं बन सकती, बाहर भी बन सकती है, ऐसा थोड़ी ना केवल और केवल एटमॉस्फेयर में ही बन सकती है। तो ये स्टेटमेंट तो हमारी रॉन्ग है। सेकंड बोल रहे हैं कि in stratosphere it forms a shield protecting us from UV radiation, बिल्कुल यूवी रेडिएशन से वो करती है, प्रोटेक्ट करती है। थर्ड बोल रहे हैं it is not found in troposphere, मिलती है भाई, अभी तो बताया ट्रोपोस्फेयर में भी मिलती है और स्ट्रेटोस्फेयर में भी मिलती है। स्ट्रेटोस्फेयर में होती है तो ये हमारे लिए अच्छी होती है, मतलब जो स्ट्रेटोस्फेरिक ओजोन है वो वहाँ पे एक ओजोन लेयर बना लेती है, लेकिन जो ट्रोपोस्फेयर की ओजोन है वो बैड ओजोन बोला जाता है उसको, ठीक है, वो उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं होती, ग्रीन हाउस इफेक्ट करती है। तो question number twenty seven, third statement wrong है, फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है। हमें बताना है करेक्ट स्टेटमेंट, तो आपको दिख रहा है केवल और केवल एक स्टेटमेंट इसमें करेक्ट है, वो है सेकंड वाली, तो हमारा आंसर इसमें क्या हो जाता है, ए, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 27 बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन था, आंसर हो गया ए। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा तो, इसके बारे में एक हमें वो पूछ रखा है global green house gas watch क्या है, जल्दी बताओ भाई, ये किसका इनिशिएटिव, किसने global green house gas watch अभी स्टार्ट किया है, किसका है ये जल्दी बताओ। ये है वर्ल्ड मीटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन का इनिशिएटिव, किसका, वर्ल्ड मीटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन का। इन्होंने बोला कि हम भी ग्रीन हाउस गैसेस को देखेंगे, ये सरफेस और सैटेलाइट दोनों जगह से देखेंगे, वर्ल्ड मीटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन दोनों जगह से मतलब देखेगी कि कैसे जो है वो ग्रीन हाउस बढ़ रही है, जैसे कि सी ओ टू हो गया, अमोनिया, मीथेन हो गया, ये सारी चीजें, ठीक है।
ठीक है, तो ये मैंने बता दिया वर्ल्ड मीटरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन कर रही है ग्रीन हाउस गैसेस के लिए, जैसे कि nitrous oxide, methane, carbon dioxide, surface based और सैटेलाइट बेस्ड, ये मतलब वो निकालेगी, ठीक है, डेटा। तो ये दोनों स्टेटमेंट ये सही है, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट सही है, किसका इनिशिएटिव है ये आपको पता चाहिए। दूसरी चीज, वर्ल्ड मीटरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन किसकी स्पेशलाइज एजेंसी है, किसकी, यूएन की, आप सभी को पता है। कितने मेंबर कंट्रीज है, 192 मेंबर कंट्रीज है। कब बनी थी, नाइनटीन फिफ्टीज में बनी थी। हेडक्वार्टर्स कहाँ पे है, जेनेवा स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। क्या इंडिया इसका पार्ट है, बिल्कुल भाई इंडिया इसका पार्ट है, ठीक है। इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, कब बनी थी, 1950 में बनी थी। तो ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए, कितनी कंट्रीज हैं, इसके मेंबर क्या है। तो ये क्वेश्चन हो गया कंप्लीट। और ये जो global green house gas वो चाहिए कब से कब तक देखेगी वर्ल्ड मीटरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, 2023 से लेकर 2033 तक, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, 33 10 साल तक का ये प्रोग्राम चलाया गया है, ठीक है। तो question number one second guys 28 हमारा आंसर हो गया ए। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 29 पे। हमें बताना है कि बोल रहे हैं very small animals are rarely found in polar regions. Polar regions में बहुत स्मॉल एनिमल्स बहुत कम पाए जाते हैं, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सेकंड बोल रहे हैं क्यों नहीं पाए जाते, अब यहाँ पे रीजन होना चाहिए इसका। Small animals have a small surface area related to their volume, नहीं, इनका जो छोटे एनिमल्स होते हैं उनका सरफेस एरिया उनके वॉल्यूम के कंपेरिजन में ज्यादा होता है, ठीक है, ज्यादा होता है, तो ये इसी के कारण से वो जो है वहां पे नहीं रुक पाते। तो ये स्टेटमेंट मतलब ये एक्सप्लेनेशन इसका रॉन्ग दे रखा है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट हो, सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग हो, केवल एक ही एक्सप्लेनेशन ऐसा होता है इसमें, वो है थर्ड स्टेटमेंट, ठीक है। तो आंसर हमारा क्या हो गया, सी, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, इनका जो सरफेस एरिया वो क्या होता है, लार्ज होता है, ठीक है। तो ये जो कंसेप्ट है ये काफी ज्यादा यूज होता है, पता होना चाहिए आपको कि भाई मतलब जो स्मॉल एनिमल्स होते हैं उनका सरफेस एरिया लार्ज होता है, इसलिए क्या होता है जब भी ये मान लो बाहर आएंगे, कोल्ड में आएंगे, तो क्या होएगी, ये अपनी हीट को ज्यादा लॉस करेंगे, क्योंकि सरफेस एरिया ज्यादा है as compare to their volume, heat को बहुत ज्यादा लॉस कर देंगे, और जब हीट को लॉस कर देंगे तो बॉडी गर्म नहीं रहेगी, गर्म नहीं रहेगी तो फिर ये बचेंगे कैसे वहां पे इतनी सर्दी में, ठीक है। तो इसीलिए तो बहुत स्मॉल जो एनिमल्स होते हैं वो रेयरली फाउंड होते हैं पोलर एरियाज में, क्यों मिलते हैं वो आपको बता दिया। तो क्वेश्चन नंबर 29 आंसर हो गया सी। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, फोरम शॉपिंग, ये तो करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, जल्दी बताओ। सुप्रीम कोर्ट ने अभी इसको वो किया था, मतलब बैन तो नहीं मतलब, लेकिन इसको कंडेम किया था कि भाई फोरम शॉपिंग नहीं होनी चाहिए, ठीक है। जो लिटिगेंट हैं, जो क्या होते हैं, ये लॉयर्स हैं, इधर उधर घूमते रहते हैं कोर्ट को चूज करते हुए, तो ये है practice of choosing the court which is likely to provide the most favourable outcome. इसको इसलिए इसको क्या किया है, कंडेम किया है सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने कि भाई जो लॉयर्स होते हैं वो डेलिबरेटली अपने केसेस को एक फोरम से या फिर एक कोर्ट से दूसरे कोर्ट में घुमाते रहते हैं ताकि उनको फेवरेबल डिसीजन मिल जाए। तो ऐसी प्रैक्टिस रुकनी चाहिए। कोर्ट्स को भी देखना चाहिए कि ये अगर मतलब उस कोर्ट से इसमें आए तो क्यों आए हैं, क्या ये फोरम शॉपिंग तो नहीं कर रहे हैं। तो ये है फोरम शॉपिंग का कंसेप्ट। तो क्वेश्चन नंबर 30 हमारा आंसर हो जाता है ए। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 31 पे।
क्वेश्चन नंबर थर्टी वन और अभी भी जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को क्या कर लो, सब्सक्राइब कर लो पहले, ठीक है। चैनल को क्या कर लो पहले, सब्सक्राइब कर लो जल्दी से, ठीक है। तो जल्दी बताओ भाई, स्पीसीज इवननेस और स्पीसीज रिचनेस के बारे में बताना है। सबसे पहले बोल रहे हैं species evenness describe the distribution of abundance across species in a community, और species richness is the number of species within defined region, ठीक है। बोल रहे हैं कि दोनों में बताना। देखो स्पीसीज रिचनेस आप सभी को पता है कि एक स्पीसीज की कितनी, एक डिफाइंड रीजन के अंदर एक स्पीसीज कितनी है, बिल्कुल नंबर ऑफ स्पीसीज कितनी, उसको बोलते हैं स्पीसीज रिचनेस, कितने स्पीसीज हैं। और स्पीसीज इवननेस मतलब वो उनका डिस्ट्रीब्यूशन कितना है, रिलेटिव अबंडेंस कितनी है उनकी, तो उसको बोलते हैं स्पीसीज इवननेस। तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट दे रखी है ये भी, तो फर्स्ट स्टेटमेंट भी सही है, सेकंड स्टेटमेंट भी सही है, दोनों ही सही है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन हमारा आंसर क्या हो गया, <clears throat> दोनों स्टेटमेंट सही है, और पूछा क्या था, सही ही पूछा था, तो आंसर क्या हो गया, सी, ठीक है। स्पीसीज इवननेस क्या होती है, जहाँ पे आ, कितनी स्पीसीज डिस्ट्रीब्यूटेड है उसको बोलते हैं स्पीसीज इवननेस, और स्पीसीज रिचनेस क्या होती है, जहाँ पे नंबर ऑफ स्पीसीज कितनी है उसमें, उसको बोलते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन आंसर हो गया सी। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट कहाँ पे, जल्दी जल्दी बताओ भाई, नेशनल पार्क, ये क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए किसी का भी, ठीक है। काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ पे है, सबको पता है कहाँ पे, आसाम में है, तो ये अरुणाचल में तो नहीं है। सेकंड बोले रणथंभौर राजस्थान में ही है। कान्हा नेशनल पार्क एमपी में ही है। सिमलीपाल कहाँ पे है, बिल्कुल भी वेस्ट बंगाल में नहीं है, कहाँ पे है, उड़ीसा में है। तो ये क्वेश्चन आपका गलत नहीं होना चाहिए। तो हमें बताने हैं correctly matched pair, correctly matched pair बताने हैं, तो केवल दो पेयर करेक्ट है और दो पेयर जो है वो हमारे रॉन्ग है इसमें, ठीक है। आसान सा क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू आंसर हो गया बी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा किसके बारे में, कौन सी ऐसी प्रोसेसेज हैं जिससे वाटर पोल्यूशन हो जाएगा। वाटर पोल्यूशन एग्रीकल्चर रन ऑफ से हो जाएगा, ओपन डेफिकेशन से हो जाएगा, डिस्चार्ज ऑफ इंडस्ट्रियल इफ्लुएंट से हो जाएगा, फ्लड से हो जाएगा, और न्यूक्लियर रिएक्टर से कूलेंट डिस्चार्ज हो जाएगा तो उससे भी हो जाएगा। तो सारी चीज़ों से हमारा क्या हो सकता है, वाटर पोल्यूशन हो सकता है। तो कितना आसान क्वेश्चन था, हो गया ये क्वेश्चन, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो गया कंप्लीट। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बायोटिक पोटेंशियल के बारे में बताना है, किसके बारे में बताना है, बायोटिक पोटेंशियल के बारे में। किसी जगह का बायोटिक पोटेंशियल कितना होता है, जल्दी बताओ भाई, इसका बहुत ही आसान है ये भी क्वेश्चन, ठीक है। ये क्या होता है, मैक्सिमम रेट जहाँ पे पॉपुलेशन इंक्रीज हो सकती है जब रिसोर्सेज अनलिमिटेड कर दिए जाएं और ENVIRONMENT की कंडीशन आइडियल कर दी जाए, तो उसको बोलते हैं बायोटिक पोटेंशियल। मैक्सिमम रेट जहाँ पे पॉपुलेशन इंक्रीज हो सकती है उसको बोलते हैं बायोटिक पोटेंशियल। मैक्सिमम कितनी बायोटिक मतलब लिविंग ऑर्गेनिज्म वहाँ पे बढ़ सकते हैं, कितनी पॉपुलेशन इंक्रीज हो सकती है, उसको बोलते हैं बायोटिक पोटेंशियल। बिल्कुल आसान सा कंसेप्ट है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर हमारा आंसर हो गया ए। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है biological oxygen demand is an indicator of eutrophication in water. देखो बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड क्या होती है, किसी भी मान लो कि ये वाटर सैंपल है, इसमें कुछ वेस्ट पार्टिकल्स पड़े हुए हैं, ठीक है। तो बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड क्या होती है, यहाँ पे जो बायोलॉजिकल ऑर्गेनिजम्स हैं उनको कितने ऑक्सीजन की डिमांड होगी इसको करेक्ट करने के लिए, इसके मतलब इसको साफ करने के लिए इस वाटर को, उसको बोलते हैं बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, ठीक है। ये एक इंडिकेटर है यूट्रोफिकेशन का कि वहाँ पे कितने न्यूट्रिएंट प्रेजेंट है या कितना पोल्यूशन है उस रिवर में या वाटर बॉडी में, बिल्कुल उसको बोलते हैं। सेकंड बोलते हैं जितना ज्यादा बीओडी होगा, जितना ज्यादा बीओडी होगा उसका मतलब है वहाँ पे इनऑर्गेनिक पोल्यूशन उतना ही ज्यादा नहीं, जहाँ पे मतलब बीओ जितना ज्यादा बीओडी होगा ना वहाँ पे ऑर्गेनिक पोल्यूशन उतना ही ज्यादा होगा। कि कौन सा ऑर्गेनिक पोल्यूशन, क्योंकि जो बायोटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं बायोलॉजी वे क्या करते हैं, हाँ केवल ऑर्गेनिक उसको देखते हैं। एक होती है केमिकल ऑक्सीजन डिमांड, जहाँ पे केमिकल जो बैक्टीरिया है जो इनऑर्गेनिक सब्सटेंस को वो करते हैं उसकी डिमांड देखी जाती है, तो वहाँ पे इनऑर्गेनिक पॉल्यूशन देखते हैं जो केमिकल ऑक्सीजन डिमांड होती है उसमें। इसमें किस बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड में ऑर्गेनिक जो पोल्यूशन है वाटर बॉडी में उसको मापा जाता है। तो जितना ज़्यादा बीओडी उतना ज़्यादा ऑर्गेनिक पोल्यूशन, तो इनऑर्गेनिक नहीं ऑर्गेनिक पोल्यूशन, उतना ज़्यादा ऑर्गेनिक पोल्यूशन उस बॉडी में, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है, तो सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है, फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव हमारा आंसर आ गया ए, क्योंकि पूछा क्या था, करेक्ट स्टेटमेंट पूछी थी, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा क्या है हमसे, ठीक है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो गया कंप्लीट। तो आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, हमें बताना है अर्थ की बायोडाइवर्सिटी के बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बोल रहे हैं सेवेंटी परसेंट से ज्यादा जितने भी स्पीसीज हैं वो प्लांट्स हैं, आप सभी को बताना चाहिए इस अर्थ पे जितने भी सेवेंटी परसेंट से ज्यादा स्पीसीज वो क्या है, एनिमल्स है, ना कि प्लांट्स हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। और एनिमल्स में भी जो सबसे ज्यादा स्पीसीज है वो किसकी हैं, इंसेक्ट्स की हैं, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल इंसेक्ट्स की हैं तो बिल्कुल सही है। एनिमल्स में सेवेंटी परसेंट से ज्यादा जो है वो क्या है, इंसेक्ट है, ये बिल्कुल सही है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग होगी, सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, पता नहीं क्या करेक्ट स्टेटमेंट, तो सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है। एक और चीज आपको पता होना चाहिए, जो फंगी की स्पीसीज है ना, याद रखना फंगी की स्पीसीज सबसे ज्यादा होती हैं। अगर आप फिशेज, एम्फीबियंस, रेप्टाइल्स और क्या नाम लेते हैं मैमल्स, इन सारे की पॉपुलेशन को जोड़ भी दो ना तो उससे भी ज्यादा हमारी फंगी की स्पीसीज मिलती है। तो ये चीज ध्यान रखना, फंगी की स्पीसीज कितनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है ध्यान रखना, और एनिमल्स कितने, प्लांट्स कितने हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स हमारा आंसर हो गया बी। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कौन सा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा किसके बारे में, एविल क्वार्टेट के बारे में। किसके बारे में है, एविल क्वार्टेट के बारे में, ठीक है। किसके बारे में है, ये देखो एविल क्वार्टेट के बारे में। एविल क्वार्टेट मतलब चार ऐसी चीजें जो धरती से खत्म कर रही हैं मेजर बायोडाइवर्सिटी को। Evil quartet is the sobriquet used to describe the major causes जिससे रैपिड एक्सटिंक्शन हुआ स्पीसीज का अक्रॉस द वर्ल्ड। तो हमें बतानी है कि मेजर लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी किसके कारण हुआ है। तो एविल क्वार्टेट में कौन कौन से आते हैं, over exploitation, habitat loss, alien species invasion, co extinction. तो बताओ, तो याद रखना ये सारे ही चारों हैं, over exploitation, habitat loss, alien species invasion और को एक्सटिंक्शन, ये सारे ही किस में आते हैं, हमारे एविल क्वार्टेट में आते हैं, जिनके कारण मेजर स्पीसीज का लॉस हुआ है, ठीक है। तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट पे।
क्वेश्चन नंबर थर्टी एट हमें क्या बोलता है? क्वेश्चन नंबर थर्टी एट हमारा generally species diversity decreases as we move from equator towards the pole. देखो जैसे ही ये मान लो कि ये हमारा इक्वेटर है, ये हमारे पोल्स हैं, ठीक है, जैसे ही हम इक्वेटर से पोल की तरफ जाते हैं, बोल रहे हैं कि जो बायोडाइवर्सिटी स्पीसीज की जो डाइवर्सिटी होती है वो डिक्रीज होती है, स्पीसीज की डाइवर्सिटी डिक्रीज होती है। तो आप सभी को पता भाई जब हम इक्वेटर से पोल्स की तरफ जाते हैं तो स्पीसीज की डाइवर्सिटी इंक्रीज होती है, क्योंकि यहाँ पे सबसे ज्यादा स्पीसीज मिलती है ट्रॉपिक्स वाले एरिया में। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। सेकंड बोल रहे हैं अनलाइक, क्यों, अब इसमें रीजन होना चाहिए इसका, unlike temperature in sorry unlike temperate environments tropical ones are more seasonal and relatively unpredictable. तो आपको पता होना चाहिए ट्रॉपिकल क्लाइमेट ज्यादा सीजनल, कम सीजनल होते हैं, लेस सीजनल होते हैं, और यहाँ पर अनप्रिडिक्टेबिलिटी नहीं है, ये ज़्यादा प्रिडिक्टेबल होते हैं। यहाँ का ENVIRONMENT ज़्यादा प्रिडिक्टेबल होता है ट्रॉपिकल क्लाइमेट का, जबकि टेम्परेट क्लाइमेट का नहीं पता कि वहाँ पे सीजन कब चेंज हो जाए, वहाँ पे अनप्रिडिक्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है। टेम्परेट ENVIRONMENT में अनप्रिडिक्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है, वो मोर सीजनल होते हैं, तो ये चीज़ ध्यान रखना। इसीलिए वहाँ पे स्पीसीज उतनी ज़्यादा एडजस्ट नहीं कर पाती, इसीलिए स्पीसीज की डाइवर्सिटी वहाँ पे क्या होती है, कम होती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए वहाँ पे स्पीसीज की डाइवर्सिटी कम होती है। यहाँ पे ट्रॉपिकल एरिया में स्पीसीज की डाइवर्सिटी इसलिए ज़्यादा होती है क्योंकि यहाँ का ENVIRONMENT पे ENVIRONMENT जो है वो प्रेडिक्टेबल है और ये यहाँ पे लेस सीजनल है, ठीक है, ध्यान रखना इसका। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट हमारे ये सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाती है। तो सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग होने का केवल एक ही ऑप्शन है इसमें, वो है क्वेश्चन आंसर नंबर सी, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये समझ में आ गया आपको क्यों है इसका आंसर की स्पीसीज की डाइवर्सिटी डिक्रीज तो होती है लेकिन ट्रॉप ट्रॉपिक्स पे इतनी, इसीलिए इतनी ज़्यादा स्पीसीज है क्योंकि वहाँ पे प्रिडिक्टेबिलिटी ज़्यादा है, वहाँ पे स्पीसीज प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि भाई इस मौसम में हमें क्या करना है, इस मौसम में क्या करना है, और लगभग कम सीजन है और वो प्रिडिक्टेबल है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट हमारा आंसर हो जाता है सी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number thirty nine. Question number thirty nine, question number thirty nine हमें क्या बोलता है, रिहेबिलिटेशन काउंसिल के बारे में बताना है। बोल रहे हैं कि ministry of social justice and empowerment के अंडर एक स्टैट्यूटरी बॉडी है और मिनिमम स्टैंडर्ड बताती है एजुकेशन एंड ट्रेनिंग का प्रोफेशनल्स के लिए। जल्दी बताओ भाई इसका आंसर। स्टैट्यूटरी बॉडी है, बिल्कुल ये स्टैट्यूटरी बॉडी है। किसके अंडर है? Ministry of social justice and empowerment के अंडर, और ये स्टैट्यूटरी बॉडी भी है। पहले ये स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं थी, बनी कब थी? 1986 में, लेकिन बाद में एक रिहेबिलिटेशन एक्ट आया 1992 का, फिर 1993 में इसको स्टैट्यूटरी का स्टेटस दे दिया गया, ठीक है, ध्यान रखना। तो रिहेबिलिटेशन काउंसिल जो है वो ministry of social justice and empowerment के अंडर है, स्टैट्यूटरी बॉडी है और मिनिमम स्टैंडर्ड एजुकेशन और ट्रेनिंग ऑफ प्रोफेशनल के लिए प्रिस्क्राइब करती है। ये भी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। दोनों स्टेटमेंट रिहेबिलिटेशन काउंसिल के बारे में सही है, तो आंसर हमारा क्या हो जाता है, सी, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना इसको। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन आंसर हो गया सी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी पे। हमें बताना है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड स्पीसीज के बारे में, पढ़ा होगा बहुत ज्यादा आपने इसके बारे में। सबसे पहले ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट में एंडेमिक, आप सभी को पता है भाई ये एक एंडेमिक स्पीसीज है इंडियन सब कॉन्टिनेंट की। दूसरे बोल रहे हैं ये एक स्पीसीज है जिसको स्पीसीज रिकवरी प्रोग्राम के अंडर आइडेंटिफाई किया गया था integrated development of wild life habitat में, जो ministry of environment forest and climate change का था। ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। थर्ड बोल रहे हैं ये राजस्थान का स्टेट बर्ड है, बिल्कुल ये राजस्थान का भी स्टेट बर्ड है। तीनों ही स्टेटमेंट हमारे किसके बारे में, जो हमारे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है उसके बारे में क्या है, करेक्ट है। अब इसके कंजर सॉरी तीनों ही स्टेटमेंट, ठीक है। तो अब हमारे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के कुछ मतलब क्या बोलते हैं, जैसे कि कुछ चीजें हैं जैसे कि कंजर्वेशन स्टेटस इनका क्या है, जैसे कि आईयूसीएन में ये किसमें आता है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड लिस्ट में आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है ध्यान रखना। और सबके ये शेड्यूल वन में आता है, जैसे कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट हो गया उसके शेड्यूल वन में आता है, साइट्स के अपेंडिक्स वन में आता है, ठीक है, वन में आता है, और जो C M S conservation of migratory species उसके भी अपेंडिक्स वन में आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है ध्यान रखना इसको, ठीक है। तो आईयूसीएन स्टेटस इसका क्या है, कंजर्वेशन स्टेटस इसका क्या है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये क्या है, एक जो ग्रासलैंड इकोसिस्टम है उसकी इंडिकेटर स्पीसीज भी है, ठीक है, याद रखना ग्रासलैंड इकोसिस्टम की आ, क्या है ये इंडिकेटर स्पीसीज, ठीक है, ध्यान रखना इसको। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी आंसर हो गया सी। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के बारे में क्या चीज सही नहीं है, पहले निशान लगा लो भाई, सही पूछा है कि नहीं पूछा है। सबसे पहले S D Gs are seventeen set of goals adopted under Rio, क्या रियो के अंडर हुए थे? आप सभी को पता है यूएन के अंडर हुए थे, रियो के अंडर नहीं हुए थे। तो क्वेश्चन नंबर ये स्टेटमेंट फर्स्ट ही रॉन्ग हो जाती है, S D Gs are seventeen set of goal adopted under Rio declaration, Rio के अंडर तो नहीं हुए थे, ठीक है। तो question number forty one third statement तो रॉन्ग है। सेकंड बोल रहे हैं ministry of environment forest and climate change coordinate करती है इंडिया के एसडीजी इंप्लीमेंटेशन से, तो एसडीजी को इंप्लीमेंट कौन कर रहा है? नीति आयोग, ना कि ministry of environment forest and climate change. Third बोल रहे हैं SDG India index is released by NITI Aayog, बिल्कुल एसडीजी इंडिया इंडेक्स को नीति आयोग रिलीज करता है, लेकिन बोल रहे हैं आईएमएफ के साथ नहीं, आईएमएफ के साथ मिलकर बिल्कुल भी नहीं करता, आईएमएफ का कोई रोल नहीं है इंडेक्स को निकालने में। फंडिंग में आईएमएफ का रोल हो सकता है एसडीजीज के लिए फंडिंग में, लेकिन ये रिपोर्ट निकालने में कोई भी इसका रोल नहीं है। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है, तो ये भी रॉन्ग है, तो सारी स्टेटमेंट रॉन्ग होगी इसके बारे में। तो तो नोट करेक्ट बताना है, तो नोट करेक्ट गलत, तो तीनों ही गलत है इसके बारे में। तो आंसर हमारा क्या हो गया, डी, ठीक है। तो ये सारी चीज ध्यान रखना। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन एसडीजीज के बारे में, तो ये क्वेश्चन हो गया कंप्लीट। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू पे, जल्दी आ गए ना हम फोर्टी टू पे, तो जल्दी से अब सब्सक्राइब भी कर लो चैनल को, ठीक है, जल्दी से सब्सक्राइब करो भाई चैनल को जो, जो भी अभी देख रहे हैं। सबसे पहले Mettur dam, Krishna Sagar dam, Nagarjuna Sagar dam, इम्मा इदा मलियार डैम, तो हमें बताना है क्या कौन ये लेक ड्राई हो रहे हैं, कौन से स्टेट में है ये लेक। अभी एक रिपोर्ट आई थी ना, लगभग थर्टी लेक मतलब वो ड्राई हो रहे हैं, मतलब खत्म हो रहे हैं, इसमें से लगभग आधे से ज्यादा जो है वो साउदर्न इंडिया से हैं, तो ये लगभग साउदर्न इंडिया के ही सारे डैम दे दिए हैं, ठीक है। कौन से डैम जो है वो किस स्टेट में बने हुए हैं, ठीक है। सबसे पहले आ जाता है हमारा, अगर बात करें मेटूर डैम, ठीक है, सबसे पहले हमारा दे रखा है इसमें मेटूर डैम। जो मेटूर डैम है वो कहाँ पे, इसको स्टैनले रिजर्वायर भी बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, स्टैनले रिजर्वायर भी बोलते हैं। ये कहाँ पे है, क्या तमिलनाडु में है? बिल्कुल ये तमिलनाडु में ही है, ठीक है, बिल्कुल तमिलनाडु में है। स्टैनले रिजर्वायर कहाँ पे है, तमिलनाडु में, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। सेकंड बोल रहे हैं कि कृष्ण राजा सागर डैम, कृष्ण राजा सागर क्या कर्नाटका में है? तो बिल्कुल एक ध्यान रखना, ये बिल्कुल कर्नाटका में कृष्ण राजा सागर। और किस रिवर के ऊपर है? ये कावेरी रिवर के ऊपर है। किस रिवर के ऊपर है? कावेरी रिवर के ऊपर है। नागार्जुन सागर डैम ये कहाँ पे है? क्या महाराष्ट्र में है नागार्जुन सागर डैम? बिल्कुल भी महाराष्ट्र में नहीं है। कहाँ पे है ये? तेलंगाना में ये डैम बना हुआ। और किस रिवर के ऊपर है? ये कृष्णा रिवर के ऊपर है। ठीक है, नागार्जुन सागर किसके ऊपर है? कृष्णा रिवर के ऊपर है। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। फिर है इदामलियार डैम, क्या केरला में है? बिल्कुल ये केरला में है और ये इदामलियार रिवर के ऊपर ही है। ठीक है, तो ये फोर्थ स्टेटमेंट करेक्ट है। तो फोर्थ स्टेटमेंट करेक्ट है, थर्ड स्टेटमेंट रॉन्ग है। तो हमें बतानी है, क्या बताने है? करेक्टली मैच्ड पेयर बताने हैं। तो first second and fourth are correctly matched pair, तीन पेयर करेक्ट है और एक पेयर रॉन्ग है थर्ड वाला। ठीक है, तो ये क्वेश्चन हो गया हमारा कंप्लीट। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमें बताना है इन्वायरमेंटल इंपैक्ट असेसमेंट के बारे में। किसके बारे में? इन्वायरमेंटल इंपैक्ट असेसमेंट के बारे में। सबसे पहले बोले हैं environmental clearance has been has been made mandatory for modernisation of an activity और setting up a new project under environmental protection act. बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, इन्वायरमेंटल क्लियरेंस को मैंडेटरी बना दिया गया एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट के अंडर, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। सेकंड बोल रहे हैं it provides an exemption from EIA requirement to certain, कुछ इंडस्ट्रीज को एग्जेम्पशन भी दिया गया है कि उनको ईआईए की रिक्वायरमेंट नहीं है, ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। दोनों ही स्टेटमेंट हमारे किसके बारे में, इन्वायरमेंटल इंपैक्ट असेसमेंट के बारे में करेक्ट दे रखी है। तो हमारा आंसर बताना है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है इसके बारे में, सी हो जाता है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 43 आंसर सी, इसमें कुछ बताने का था ही नहीं। ठीक है, तो आ जाते हैं, और environmental protection, sorry environmental impact assessment किस एक्ट के अंडर होती है? इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट के अंडर, ध्यान रखना है इसको। तो क्वेश्चन नंबर 44, क्वेश्चन नंबर 44 हमारा क्या है? Carbon dating can not be used to determine the age of non living things like rocks. तो आप सभी को पता है कार्बन डेटिंग में लिविंग ऑर्गेनिजम्स की जो लाइफ है उसको डिटरमाइन करने के लिए हेल्प होती है, नॉन लिविंग की वो लाइफ को डिटरमाइन करने के लिए नहीं होती, क्योंकि जो नॉन लिविंग थिंग्स है जैसे कि रॉक्स हैं उनको तो लाखों साल की होती है और कार्बन डेटिंग लगभग 5000 साल या इसकी हाफ लाइफ 5670 ईयर्स की ही होती है केवल। ठीक है, तो ये केवल हाफ लाइफ हाफ लाइफ हो गई तो कार्बन खत्म हो जाएगा। रॉक्स की लाइफ बहुत ज्यादा मतलब बहुत और पीछे की होती है, तो कार्बन तब तक तो रह ही नहीं पाता। ठीक है, तो इसीलिए कार्बन डेटिंग से हम नॉन लिविंग थिंग्स की जो एज है उसको नहीं पता सकते, केवल लिविंग थिंग्स की एज को हम पता कर सकते हैं। ठीक है, अब आ जाता है next, carbon dating is based on the radioactive decay of carbon 12। आप सब, आप सभी को पता है कार्बन डेटिंग में कौन सा का-, कार्बन का जो वो है वो ये कार्बन 12 तो स्टेबल होता है, कार्बन 14 का सी फोर्टीन आइसोटोप का यूज किया जाता है, जिसकी जो हाफ लाइफ है वो कितनी है 5760 या 30 कुछ ऐसा है, मेरे को बताना फाइव सेवन कुछ ऐसा ही है, 5730 या 5630 कुछ ऐसा ही है। ठीक है, तो ये देख लेना इसकी हाफ लाइफ कितनी है। ठीक है, मेरे ख्याल से 5730 है। ठीक है, तो ये बताना कि भाई इसकी हाफ लाइफ कितनी है। ठीक है, कार्बन 14 की। तो क्वेश्चन नंबर ये स्टेटमेंट रॉन्ग दे रखी है कि ये जो है कार्बन 12 का यूज होता है, नहीं कार्बन डेटिंग में कार्बन 14 का यूज होता है। क्वेश्चन नंबर 44, तो एक में ही फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट और सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है, वो कौन सा है? स्टेटमेंट सी। ठीक है, ध्यान रखना इसको। तो क्वेश्चन नंबर 44 आंसर हो गया सी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 45 पे।
इंडोसल्फान के बारे में बताना है। इंडोसल्फान एक कार्सिनोजन है, न्यूरोटॉक्सिन है, जेनोटॉक्सिन है, ये कहाँ पे यूज होता है जल्दी बताओ भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बहुत जगह आता भी है, ठीक है। इंडोसल्फान कहाँ पे यूज होता है? एग्रीकल्चर में पेस्टिसाइड की तरह यूज होता है, ध्यान रखना। आ जाते हैं नेक्स्ट पे, बैन किया है ये भी, ठीक है। 46 decomposition of organic matter in an ecosystem के बारे में बताना है। बोले anaerobic condition inhibit the process of decomposition. और देखो ऑर्गेनिक मैटर, अगर ऑर्गेनिक मैटर का डिकम्पोजिशन हो रहा है तो वहाँ पे एरोबिक कंडीशन सबसे ज्यादा अच्छी होती है। एनारोबिक कंडीशन आएंगी तो वहाँ पे डिकम्पोजिशन स्लो हो जाएगा, फिर इनहिबिट हो जाएगा, इनहिबिटिंग कंडीशन वहाँ पे आ जाएंगी। बिल्कुल सही स्टेटमेंट दे रखी है। सेकंड बोल रहे हैं डिकम्पोजिशन में एक सीरीज ऑफ प्रोसेस होती है, जैसे कि fragmentation, leaching, catabolism, humification, mineralisation, बिल्कुल ये सारी चीजें होती हैं डिकम्पोजिशन में। तो दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो क्वेश्चन नंबर 46 हमारा आंसर क्या हो गया, सी, ठीक है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। तो दोनों ही चीजें सही है, जैसे कि अगर एनारोबिक कंडीशन इनहिबिट कर रही है, ऐसे ही वार्म कंडीशन या मॉइस्ट कंडीशन होंगी तो डिकम्पोजिशन और ज्यादा होगा, कोल्ड कंडीशन होगी तो डिकम्पोजिशन कम हो जाएगा, काइटिन वगैरह की चीजें होंगी तो उस और डिकम्पोजिशन स्लो हो जाएगा। तो ये स्लो फास्ट की चीजें हैं। तो क्वेश्चन नंबर 46 हमारा आंसर हो जाता है सी। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मैंने स्क्रीन चेंज की थी इसमें, पता नहीं भाई, आ, मेरे को याद ही नहीं है, ठीक है, चलो देख लेते हैं अगला। सबसे पहले है ये एक बायो जियोग्राफिक जोन है जहाँ पे ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट पाए जाते हैं, ठीक है, दो जगह पाए जा सकते इनमें तो गैंगेटिक प्लेन्स में नहीं, आइलैंड्स में नहीं, नॉर्थ ईस्ट में पाए जा सकते हैं, वेस्टर्न घाट्स में पाए जा सकते हैं, ठीक है। One third of the total area of this zone यहाँ पे क्या है, ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट है। About two third of the India's endemic plants are confined to this region. Two third endemic plants यहाँ पे है। ग्रिजल्ड स्क्वायरल एक मतलब यहाँ पे रिस्ट्रिक्टेड है, तो ग्रिजल्ड स्क्वायरल के बारे में बताना है, तो याद रखना ग्रिजल्ड स्क्वायरल किस एरिया में है, तो आपको अगर ये ये पता है ना तो आप कर दोगे इस क्वेश्चन को। ग्रिजल्ड स्क्वायरल का क्वेश्चन पता है तो आप इसको कर दोगे, जल्दी बताओ भाई। अगर आपने पढ़ा होगा ना वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज के बारे में भी पढ़ा होगा, तो grizzled squirrel wild life sanctuary भी है एक वहां पे, याद रखना grizzled squirrel wild life sanctuary एक तमिलनाडु में, याद रखना। इस ग्रिजल्ड स्क्वायरल को रतूफा मैकोरा भी बोलते हैं, रतूफा मैकोरा भी बोलते हैं, इसका नाम जो है रतूफा मैकोरा भी है, ठीक है। ये grizzled squirrel wild life sanctuary है यहाँ पे। इसके कंजर्वेशन स्टेटस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कंजर्वेशन स्टेटस इसका क्या है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में शेड्यूल 1 में, साइट्स में 1 में, और वैसे नियर थ्रेटेंड कैटेगरी में आती है ग्रिजल्ड स्क्वायरल, ठीक है। तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी इसके नाम पे बनी है, ये है ग्रिजल्ड स्क्वायरल, ध्यान रखना। तो साउदर्न इंडिया में ये है मेनली, तो साउदर्न इंडिया में है तो मेनली वेस्टर्न घाट्स में मेनली ये पाया जाता है, ठीक है। तो ये बायोजियोग्राफिकल जोन कौन सा है, वेस्टर्न घाट्स, ठीक है, ध्यान रखना। तो जहाँ पे ग्रिजल्ड स्क्वायरल पाई जाती है क्योंकि वो तमिलनाडु में और वेस्टर्न घाट्स जो का पार्ट तो तमिलनाडु में भी पड़ता है। तो क्वेश्चन नंबर 47 आंसर का डी, केवल इतना ही पता होना चाहिए, ठीक है। अभी ये सारी चीजें भाई आपको पता होनी चाहिए, स्पीसीज कहाँ पे हैं एक्सक्लूसिवली, तो तभी आप इस क्वेश्चन को कर पाओगे। अब आगे आर्टिकल 35 में, 355 में एक होता है आर्टिकल 356 जहाँ पे प्रेसिडेंट रूल लगता है और उससे पहले की कंडीशन की कब, कब मतलब कब क्या होना चाहिए, अगर ये नहीं होगा तो प्रेसिडेंट रूल लग जाएगा। तो सबसे पहले to protect every state in India against internal disturbances, बिल्कुल 355 बोल रहा है कि, अ, इंटरनल डिस्टर्बेंसेस हर एक स्टेट को प्रो-, प्रोटेक्ट करना है। दूसरी चीज to issue direction to any state to ensure compliance with union laws and regulation, बिल्कुल, और जो स्टेट्स हैं उनको, अम, यूनियन डायरेक्शन देता रहेगा और स्टेट्स को जितने भी यूनियन ने डायरेक्शन दिया उनको मानना पड़ेगा, अगर नहीं मानती है तो प्रेसिडेंट रूल लगेगा। तो इम्पोज प्रेसिडेंट रूल 356 के अकॉर्डिंग होता है, 355 के अकॉर्डिंग नहीं होता। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। तो थर्ड स्टेटमेंट रॉन्ग है, first and second statement correct है। हमें बतानी है करेक्ट स्टेटमेंट 355 के बारे में, तो दो स्टेटमेंट करेक्ट है, एक स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है बी। समझ में आया क्यों आया आर्टिकल 355 क्या है? आर्टिकल 355 में ये लिखा गया कि भाई आपको यूनियन की चीजें माननी पड़ेंगी, इंटरनल डिस्टर्बेंसेस से प्रोटेक्ट करने के लिए जो है वो हर एक स्टेट को जरूरी है कि भाई वो सेंटर की बातें माने, और सेंटर की बातें अगर वो नहीं मानते, कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी अगर ब्रेकडाउन होती है तो आर्टिकल 356 के अकॉर्डिंग इंपोज हो जाता है क्या, प्रेसिडेंट रूल, ठीक है, ध्यान रखना। तो क्वेश्चन नंबर 48 आंसर हो गया बी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 49 पे, कहाँ से क्या निकलता है? ओजोन व्हीकुलर एग्जॉस्ट से निकलती है, प्लूटोनियम न्यूक्लियर डिजास्टर से निकलती है, अ, मरकरी डेंटल इंडस्ट्री का सोर्स हो सकता है पोल्यूटेंट का। तो ये सारे स्टेटमेंट सही हैं, तो करेक्टली मैच बताना है, तो करेक्टली मैच सारे ही हैं, ऑल थ्री, ठीक है, सारे ही सही हैं, इसमें सारे ही सही हैं जितने भी ये ऑल फोर फालतू में दे रखे हैं, यहाँ पे नन दे देते हैं, ठीक है, तो सारे ही सही हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 49 आंसर हो गया सी। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें बताना है किसके बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वन सेकेंड गाइस। नेक्स्ट है हमारा ग्रीन शू ऑप्शन के बारे में। ये ग्रीन शू ऑप्शन क्या है, जल्दी बताओ, ग्रीन शू ऑप्शन क्या है, जल्दी बताओ ग्रीन शू ऑप्शन क्या है। तो पता होना चाहिए कि भाई इनिशियल पब्लिक ऑफर किसी भी शेयर मार्केट में को बोलते हैं ग्रीन शू ऑप्शन। क्या बोलते हैं उसको? ग्रीन शू ऑप्शन बोलते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है, initial public offer in share market को बोलते हैं ग्रीन शू ऑप्शन, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 15 नॉर्मली इकोनॉमिक्स टर्म में ये यूज होता है, तो फिफ्टी क्वेश्चन उसका आंसर हो जाता है हमारा ए। तो इसी नोट पे आज के हमारे टोटल जो 50 क्वेश्चन है ENVIRONMENT के टेस्ट के वो हो जाते हैं कंप्लीट। नेक्स्ट टेस्ट में हम अगले जो 50 क्वेश्चन ENVIRONMENT के वो कंप्लीट कर देंगे। आपको वीडियो अच्छी लगी हो, आपका जल्दी से टेस्ट कंप्लीट हो गया हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना है, ठीक है, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने जितने भी फ्रेंड्स हैं सब में शेयर कर दो इस चैनल को, ठीक है। और इसके अलावा हम एक सीरीज दो एक दो चीजें और स्टार्ट करने जा रहे हैं। भाई मैंने पहले भी बताया था आपको, टॉपिक वाइज जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, जैसे कि ज्योग्राफी, पॉलिटी, हिस्ट्री, हिस्ट्री में एंशिएंट, मेडिवल और मॉडर्न, इनमें पर्टिकुलर सब्जेक्ट वाइज, जैसे कि टॉपिक वाइज आपके कुछ कुछ क्वेश्चन पचास पचास क्वेश्चन हर एक टॉपिक वाइज किए जाएंगे। जैसे कि इवोल्यूशन ऑफ अर्थ है ज्योग्राफी में, उससे कम से कम 35 से लेके फोर्टी तक क्वेश्चन करवाए जाएंगे। ऐसे ही मतलब हर एक टॉपिक वाइज क्वेश्चन बांटे गए हैं। जैसे कि यूनियन लेजिस्लेचर और स्टेट लेजिस्लेचर है, काफी इंपॉर्टेंट है, तो इससे लगभग दो सौ से लेकर ढाई सौ तक क्वेश्चन करवाए जाएंगे यूनियन और स्टेट लेजिस्लेचर को मिला के। तो ऐसे क्वेश्चंस प्रिपेयर किए गए हैं स्टेट वाइज, और लेकिन वो केवल और केवल ऐप पे ही डलेंगे, ये चीज़ ध्यान रखना, वो यूट्यूब पे नहीं डलेंगे, ध्यान रखना इस चीज़ को। तो उसके साथ जुड़ लेना। और मे बी ये शायद कोर्स जो होगा वो पेड होगा और किसी रीज़न के कारण ये पेड किया जा रहा है, ठीक है, तो वैसे नहीं किया जा रहा क्योंकि अदरवाइज क्या ही बता सकते हैं, ठीक है। तो मेन चीज़ है ये कोर्स जो होगा वो पेड होगा, ठीक है, पेड होगा ये कोर्स। और दूसरी चीज़ इसमें जितने भी बेसिक बुक्स हैं उनके सारे क्वेश्चंस करवाए जाएंगे, ये चीज़ ध्यान रखना है। बेसिक बुक्स के जितने भी क्वेश्चंस हैं ना, बेसिक बुक इससे आपकी कंप्लीट हो जाएंगे। कुछ थ्रू क्वेश्चंस बेसिक बुक्स को कंप्लीट करना हो तो वहाँ पे ज्वाइन हो जाना, ले लेना उसको, ठीक है। Through questions basic books complete करवाई जाएंगी, आपके कंसेप्ट वहाँ पे बन जाएंगे, ठीक है। आपको क्या करना है, जो भी आपको एक शेड्यूल दिया जाएगा, आपको एक शेड्यूल दिया जाएगा, आप वो चैप्टर पढ़ो, उसके क्वेश्चंस करो, ठीक है, बस यही होगा उसमें और कुछ नहीं होगा, केवल क्वेश्चंस के थ्रू किया जाएगा। और इसके अलावा हमारी एक और चीज़ शुरू हो रही है यहाँ पे ही, कहाँ पे, मेन इस पे ही करंट अफेयर्स की, ठीक है। मंथली करंट अफेयर्स स्टार्ट कर रहे हैं हम, मई से या जून से जैसे भी होगा वो स्टार्ट कर देंगे। तो मंथली करंट अफेयर्स की एक वीडियो भी यहाँ पे आएगी, ठीक है, इसके अलावा विजन के अलावा, ठीक है। तो चलिए इसी नोट पे आज का लेक्चर खत्म करते हैं और यहाँ पे जितने जल्दी हो सकेगा वो विजन का टेस्ट में खत्म कराने की कोशिश करूंगी, ठीक है। तो इसी नोट पे आज का लेक्चर खत्म करते हैं। Thank you very much, bye bye guys, ठीक है।